हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे हैं, आप तैयारी चल रही होगी। हाँ जी, आइए आज से मैं आप लोगों को सी एंड एडवांस अकाउंट का Booster Batch स्टार्ट कराने जा रहा हूँ। सर ये जो एडवांस अकाउंट का Booster Batch है आपका, इसमें कवरेज कितनी रहेगी मैं आपको बता दूं। मैं इसमें आपको पूरा सिलेबस कवर कराऊंगा, सारे चैप्टर कवर होंगे, सारे एएस कवर होंगे, इंक्लूडिंग आपका introduction of AS and Ind AS का चैप्टर और आपका फ्रेमवर्क का चैप्टर। मैं आपको हर चैप्टर के और हर एएस के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे सारे कवर कराऊंगा और साथ में कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा। ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनका सिलेक्शन दो बेस पे किया गया। एक, ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और सेकंड, इन क्वेश्चनों में ना रिस्पेक्टिव एएस और चैप्टर के आपके मेजर कॉन्सेप्ट कवर हो जाएंगे। सर एक बात बताओ, ये जो प्यारे प्यारे से नोट्स है ये हमें कहाँ मिलेंगे? मैं आपको बता दूं, आपको ये प्यारे प्यारे से नोट्स मिलेंगे हमारे Telegram Channel पे। जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स मैं सारे सारे अपने Telegram Channel पे शेयर करता रहता हूं। आप क्या करेंगे, Telegram Channel को ज्वाइन कर लेंगे। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपने वीडियो को लाइक करना, सर ने वीडियो को लाइक कर दिया है। आपने चैनल को सब्सक्राइब करना, सर ने ना चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। आपने वीडियो का लिंक, चैनल का लिंक और Telegram Channel का लिंक ना सब दोस्तों के साथ शेयर करना, सब ग्रुप में शेयर करना। सर हमने ना वीडियो का लिंक, चैनल का लिंक और आपका Telegram Channel का लिंक ना सब दोस्तों के साथ सब ग्रुप में शेयर कर दिया है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले कुछ प्यारी प्यारी सी बातें मैं आपको बताऊंगा, आपने वो बातें फॉलो करनी है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, इन नोट्स का प्रिंट आउट ले लेंगे। अगर अभी तक आपने नोट्स का प्रिंट आउट नहीं लिया तो आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज करके ना पहले एक बार प्रिंट आउट लेके आएंगे। सर हमने नोट्स का प्रिंट आउट ले लिया है, बिल्कुल ठीक है। आप क्या करेंगे, कॉपी पेन लेके बैठेंगे। मैं आपको क्वेश्चन सोल्व कराऊंगा, आप साथ साथ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। मैं आपको कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा। अगर आपको लगता है कि ये कॉन्सेप्ट ना मेरे को अपनी लैंग्वेज में लिखना, तो आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज करके उस कॉन्सेप्ट को अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। आपने प्रॉपर एक कॉपी मेंटेन करनी है। जैसे ही क्लास समाप्त होती है आपने क्या करना है, जो जो क्लास के अंदर आपके चैप्टर एएस कवर होंगे, आपने क्लास के बाद ना हर उस चैप्टर और एएस के जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपको कवर कराऊंगा, आपने एक बार क्लास के बाद भी खुद से सोल्व करके देखना, ठीक जी सर। अगर आप नोट्स को देखेंगे तो हमने हर चैप्टर और एएस को दो पार्ट में रखा है। पहले पार्ट में आपके कॉन्सेप्ट है और सेकंड पार्ट में आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, ठीक जी सर। चलिए जी आज की क्लास स्टार्ट कर लेते हैं और आज मैं आपको Booster Batch के अंदर तीन एएस कवर कराऊंगा। सबसे पहले हम लोग कवर करेंगे एएस 16, फिर कवर करेंगे एएस 12 और फिर कवर करेंगे एएस 2। आइए स्टार्ट करते हैं एएस 16 से ना। एएस 16 का नाम है बोरोइंग कॉस्ट। एएस 16 ये कहता है अगर एंटिटी बोरोइंग कॉस्ट इनकर करती है in relation to qualified asset, तो वो क्या करेगी, बोरोइंग कॉस्ट को कैपिटलाइज कर देगी। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि जो क्वालिफाइड असेट है उसकी कॉस्ट में बोरोइंग कॉस्ट भी आ जाएगी। एग्जांपल के तौर पर जैसे सर मान लो मैंने क्या किया, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का कंस्ट्रक्शन किया है। अब उसके कंस्ट्रक्शन पे मैंने मटेरियल इनकर किया है 4 लाख से, लेबर कॉस्ट लगी है 2 लाख से, और ये क्वालिफाई असेट है। तो ये जो 6 लाख का अमाउंट कैपिटलाइज होगा, ये कैपिटलाइज होगा आपका एज पर एएस 10, ठीक जी सर।
बोरोइंग कॉस्ट आपका in relation to qualified asset मैंने इनकर किया फिफ्टी थाउजेंड, तो मैं इसे भी क्या करूँ, कैपिटलाइज कर दूंगा। इट मींस इट मींस ये है कि ये आपका कॉस्ट ऑफ पीपी का पार्ट बन जाएगी। ठीक जी सर, तो मेरे साथ साथ बोलेंगे borrowing cost incurred in relation to qualified asset has been capitalised. ठीक, whereas borrowing cost incurred other than on qualified asset हम उसे क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट के अंदर चार्ज कर लेंगे। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि क्वालिफाइड असेट हम किसे मान के चलेंगे। कहता है क्वालिफाइड असेट वो असेट है जिसको एक्वायर करने में, कंस्ट्रक्शन करने में, प्रोडक्शन करने में आपका necessarily substantial period of time लगता है। सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम का मतलब क्या है, अकाउंटिंग इंटरप्रिटेशन ने बताया है सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम का मतलब ट्वेल्व मंथ या उससे ज्यादा। ठीक जी सर, बोरोइंग कॉस्ट में बेसिकली क्या क्या आएगा, इस कॉन्सेप्ट को मैं थोड़ा रुक के आपको बताऊंगा। अभी आपने मान के चलना बोरोइंग कॉस्ट का मतलब है इंटरेस्ट कॉस्ट। ठीक जी सर, तो बोरोइंग कॉस्ट अगर इनकर करती है entity in relation to qualified asset तो हम उसे कैपिटलाइज करेंगे। क्वालिफाई असेट वो असेट है जिसको एक्वायर करने में, कंस्ट्रक्शन करने में, प्रोडक्शन करने में सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगता है necessarily. Substantial period of time का मतलब है ट्वेल्व मंथ या उससे ज्यादा। अगर बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड होती है अदर देन क्वालिफाइड असेट तो उसे हम क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे। ठीक जी सर, अब एक क्वेश्चन अराइज होता है कि जैसे मान लो हमने क्या किया, एक क्वालिफाइड असेट का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया। ठीक जी सर, तो मैं किस डेट पे बोरोइंग कॉस्ट जो है उसका कैपिटलाइजेशन स्टार्ट करूंगा। अब मेरी बात समझना, इसको मैं एक एग्जांपल से एक्सप्लेन करता हूं। हमने क्या किया, बड़े आराम से बात सुनेंगे। आज मान लेते हैं फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी फोर है। ठीक जी सर, हमने यहां पे लोन ले लिया, लेकिन जो क्वालिफाई असेट है उसके ऊपर नेसेसरी एक्टिविटी जो स्टार्ट की है, मान के चलते हैं हमने वो स्टार्ट की है फर्स्ट मई से। अब मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है कि जो बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन है वो कब से स्टार्ट करेंगे, जिस डेट पे हमने लोन लिया उस डेट से, या जिस डेट पे हमने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया उस डेट से। सर ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि capitalisation of borrowing cost start हो जाएगा अगर आप तीन कंडीशन क्वालिफाई करते हैं। जिस डेट पे तीनों कंडीशन क्वालिफाई हो जाएंगे हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहली कंडीशन है कि there must be borrowing cost, borrowing cost होनी चाहिए। अगर कोई बोरोइंग कॉस्ट है ही नहीं तो फिर कैपिटलाइज किसको करेंगे। सेकंड कहता है expenditure has been incurred on qualified asset, qualified asset के ऊपर आपने एक्सपेंडिचर इनकर्ड कर दिया। और थर्ड कहता है नेसेसरी एक्टिविटी आपने क्या किया, स्टार्ट कर दिया। जिस भी डेट पे तीनों कंडीशन पूरी हो जाएंगी उस डेट से हम लोग क्या करेंगे, commencement of capitalisation of borrowing cost start कर देंगे। ठीक जी सर, अगर हमने बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन स्टार्ट कर दिया तो क्या कंटिन्यू कैपिटलाइजेशन रखेंगे या उसे सस्पेंड भी कर सकते हैं। कहता है अगर एक्टिव डेवलपमेंट जो है, जैसे मान लो क्वालिफाइड असेट पे हमने क्या किया, यहाँ पे एक्सपेंडिचर इनकर करना स्टार्ट कर दिया, नेसेसरी एक्टिविटी स्टार्ट होगी, और यहाँ पे आगे क्या हुआ, एक्टिव डेवलपमेंट इंटरप्टेड हो गई है। कहता अगर एक्टिव डेवलपमेंट इंटरप्टेड होती है ड्यू टू एबनॉर्मल रीजन तो हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन सस्पेंड कर देंगे ड्यूरिंग इंटरप्टेड पीरियड। ठीक, एबनॉर्मल रीजन का मतलब क्या है, कहता है एबनॉर्मल रीजन वो रीजन है जिनका हमें पहले से नहीं पता है। देखिए क्या होता है, हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं असेट क्वालिफाई है या नहीं है, इसके लिए हम क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि जो असेट है उसको एक्वायर करने में, कंस्ट्रक्शन करने में, प्रोडक्शन करने में necessarily substantial period of time लगेगा, ठीक। तो जब हम लोग necessarily substantial period of time को आइडेंटिफाई करते हैं ना, तो कुछ ऐसे रीजन होते हैं जिनका हमें पता होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे हमें पता है कि अगस्त के महीने में ना टेन डेज बारिश होगी और वो काम नहीं हो पाएगा, तो वो आपका नेसेसरली में कवर हो जाएगा। लेकिन मान लो बाढ़ आ गई और तीन महीने काम नहीं हो पाया, तो ये आपका एबनॉर्मल रीजन है। आई मीन टू से वो रीजन जब हम लोगों ने necessarily substantial period of time identify किया था, उस टाइम पे वो आइडेंटिफाई नहीं हो पाए थे, तो वो आपका एबनॉर्मल रीजन है। और अगर उनकी वजह से एक्टिव डेवलपमेंट इंटरप्टेड होती है तो हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन सस्पेंड कर देंगे इंटरप्टेड पीरियड के दौरान, ठीक जी सर। अगर नॉर्मल रीजन से काम रुकता है तो फिर हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन कंटिन्यू रखेंगे। एग्जांपल के तौर पे हमने चार मंजिल एक बिल्डिंग बनानी थी। अब फर्स्ट मंजिल जब बिल्डिंग बनी ना, फर्स्ट फ्लोर बना, तो उस पर लेंटर डला और उसको सूखने में अभी टेन डेज लगेंगे, तो ये नॉर्मल रीजन है। अगस्त के महीने में बारिश होगी ट्वेल्व डेज फिफ्टीन डेज और काम नहीं हो पाएगा। अब ये एक आपका नॉर्मल रीजन है, ठीक जी सर। बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन कब बंद करेंगे? कहता है जब दो में से कोई एक कंडीशन आपकी कंप्लीट हो जाएगी। या तो आपने जो असेट है क्वालिफाइड असेट उसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर लिया, मतलब असेट रेडी टू यूज है, या फिर आपने क्या किया, बोरोइंग को रिपे कर दिया, ठीक जी सर। अगर दोनों में से कोई एक भी घटना घट जाएगी तो हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन बंद कर देंगे, ठीक जी सर। इसके बाद ये जो नोट है ये अभी अपना पॉइंट पेंडिंग रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब मुद्दा उठता है कि देखिए बोरोइंग कॉस्ट अगर in relation to qualified asset है तो हम उसे कैपिटलाइज कर देंगे। अब मुद्दा उठता है कि बोरोइंग कॉस्ट का जो कैपिटलाइजेशन अमाउंट है उसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप ना बोरोइंग जो है उसे आइडेंटिफाई करेंगे कि जो बोरोइंग है वो आपकी स्पेसिफिक है या जनरल है। और यहां पे ना बहुत सारे स्टूडेंट को ना कंफ्यूजन रहती है। मैं आपको बता दूं, आज के बाद आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रहेगी। ये मैं आपको Booster Batch में गारंटी दे रहा हूं। Fast Track Batch और Regular बैच में तो मैं इनके ऊपर बहुत सारे एग्जांपल कराता हूं, बहुत डिटेल में कवरेज कराता हूं, क्योंकि ये रिवीजन पर्पज के लिए बैच है। मैं तब भी आपको गारंटी दे रहा हूं कि इस बैच के अंदर भी स्पेसिफिक बोरोइंग और जनरल बोरोइंग को लेकर आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगी। बड़े आराम से मेरी बातें सुनेंगे, ठीक। पहले हम लोग डिस्कस करेंगे स्पेसिफिक बोरोइंग किसे बोलते हैं, जनरल बोरोइंग किसे बोलते हैं। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि जब हम लोग बोरोइंग कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे, अगर स्पेसिफिक बोरोइंग है तो बोरोइंग कॉस्ट कैसे कैलकुलेट होगी, अगर जनरल बोरोइंग है तो बोरोइंग कॉस्ट कैसे कैलकुलेट होगी। देखिए मैं बैंक में जाता हूं, मैंने कहा बैंक जी एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करना, लोन दे दो। बैंक ने कहा ठीक है हम आपको लोन दे देंगे, लेकिन आप उस लोन को ना केवल और केवल उस बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में यूज करेंगे जिस बिल्डिंग के लिए आप इस लोन को ले रहे हैं, ठीक जी सर। इसे हम बोलते हैं स्पेसिफिक बोरोइंग। मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा बैंक जी लोन दे दो। बैंक ने कहा ठीक है लोन दे देते हैं। मैंने कहा बैंक जी ये बताओ इस पैसे को मैं कहाँ यूज करूँ? उसने कहा साहब आपका बिजनेस जहां दिल करे आपका वहां यूज कर लेना। जब बोरोइंग का कोई स्पेसिफिक पर्पज नहीं होता उसे हम बोलते हैं जनरल बोरोइंग, ठीक जी सर। स्पेसिफिक बोरोइंग के केस में वो कहता है कि आप क्या करेंगे, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज करेंगे।
और यहां पे होती है स्टूडेंट को कंफ्यूजन। मैं आपको एग्जांपल से इसको एक्सप्लेन करूंगा। एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज करेंगे माइनस, देखिए मैंने क्या किया, टेन करोड़ का लोन लिया है और मान के चलते स्पेसिफिक बोरोइंग है, ठीक जी सर, पूरे साल के लिए लोन लिया है टेन करोड़ का, स्पेसिफिक बोरोइंग है और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका इलेवन परसेंट है। तो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कितने से आ जाएगी, वन पॉइंट वन करोड़। मैं बैंक को कहता हूं, बैंक जी मैं क्या इस पैसे को कहीं और यूज कर सकता हूं, बैंक ने मना कर दिया। अब प्रैक्टिकली अगर आप देखेंगे तो मैं टेन करोड़ रुपीज आज लेके आया हूं, तो मैं ऐसा नहीं करूंगा कि टेन करोड़ आज ही बांट दूंगा, सप्लायर को पैसे आज ही दे दिए, कॉन्ट्रैक्टर को पैसे आज ही दे दिए। मैं क्या करूंगा, जितना पैसा आज यूज हो रहा उतना पैसा आज यूज करूंगा और बाकी बैंक से परमिशन लेके क्या करूंगा, इस पैसे को इन्वेस्ट कर दूंगा। तो बैंक हमें परमिशन देता है, बैंक हमें कहता है कि इस पैसे को आप क्या करेंगे, या तो जिस असेट के लिए आपने लोन लिया उस असेट के अगेंस्ट इसे यूज करेंगे, या फिर जब तक आप उस असेट के अगेंस्ट इस पैसे को यूज नहीं करते, इस लोन को यूज नहीं करते, आप क्या करेंगे, टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट कर देंगे इस पैसे में, ठीक जी सर। अब मैंने क्या किया, टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट कर दी। अब टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो मेरे पास इनकम आई है वो ट्वेंटी लाख आई है, तो मैं क्या करूंगा, पॉइंट नाइन करोड़ से कैपिटलाइज करूंगा। बात सुनिए ध्यान से ना। अब यहां पे कंफ्यूजन क्या होती है, टेन करोड़ का हमने लोन लिया, ठीक है जी, कब लिया, मान के चलते मैं अलग एग्जांपल बनाता हूं, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी फोर को, और स्पेसिफिक बोरोइंग है। आज मैंने टेन करोड़ का लोन लिया और इस डेट पे क्या होता है, तीनों कंडीशन मेरी क्वालिफाई हो जाती है। कौन कौन सी, पहली expenditure has been incurred on qualified asset, second there must be borrowing cost, और third necessary activity has been started. यहां पे मेरी तीनों कंडीशन क्वालिफाई हो जाती है, लेकिन मैंने जो अमाउंट यूज किया ना वो फोर करोड़ यूज किया है और सिक्स करोड़ मैंने टेम्परेरी इन्वेस्ट कर दिया और फर्स्ट नवंबर को जाके मैंने क्या किया है, सिक्स करोड़ यूज किया है। अब स्टूडेंट कहता है कि सर एक बात बताइए, जब आपने यहाँ पे फोर करोड़ ही यूज किए हैं तो बोरोइंग कॉस्ट में आप एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट क्यों लेते हैं? मैं आपको बता दूं, ए एस सिक्सटीन ने ऐसा ही लिख रखा है और ऐसा लिखने का रीजन ये है, ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि जो ये बोरोइंग है ना, आप इसे असेट के अगेंस्ट यूज करेंगे, कहीं और यूज कर ही नहीं सकते। मतलब इसकी वजह से आपने कोई और बिजनेस की एक्टिविटी में तो यूज इसका किया नहीं, इसके यूज की वजह से आपकी कोई एक्टिविटी तो चली नहीं है। इसलिए ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि जब आप तीनों कंडीशन पूरी कर देंगे, जिस डेट पे तीनों कंडीशन पूरी हो जाएंगी उस डेट पे आप क्या करेंगे, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट लेंगे। वो कहीं पे भी ये नहीं कहता कि कितना बोरिंग का पैसा आपने यूज किया उसके बेस पर बोरिंग कॉस्ट निकालेंगे, नहीं। वो क्या कहता है, वो कहता है आप क्या करेंगे, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट लेंगे as reduce by temporary investment income from such specific borrowing. ठीक जी सर। यहां पे फिर से मेरी बात सुनना ध्यान से, ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि स्पेसिफिक बोरिंग को आप क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट के अमाउंट से, किस डेट से, जिस डेट से सर तीनों कंडीशन आपकी पूरी हो जाती। ठीक जी सर, चले हाँ जी, देखिए क्या लिखता है, calculation of amount of borrowing cost capitalised, specific borrowing cost, note number two, specific borrowing cost, actual borrowing cost incurred on specific borrowing minus any income on temporary investment of borrowed fund. Student की क्वेरी आती है कि सर एक बात बताइए, यहाँ पे जो फोर करोड़ है उसके ऊपर बोरिंग कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे या टेन करोड़ के ऊपर? मैं आपको बता दूं टेन करोड़ के ऊपर, क्योंकि ए एस सिक्सटीन ऐसा ही कहता है और वो बिल्कुल सही कहता है, क्योंकि ये जो पैसा है आप इस पैसे को कहीं और यूज नहीं कर सकते एक्सेप्ट टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम। और मतलब टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम के लिए टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट अगर आप इससे करते हैं जो इनकम आएगी उसको आप रिड्यूस कर ही देंगे एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट से। ठीक, चले हाँ जी सर।
अब मान लो मैंने क्या किया, क्वालिफाइड एसेट का कंस्ट्रक्शन किया, उसमें मैंने कुछ पैसा स्पेसिफिक बोरिंग का यूज किया, कुछ पैसा जनरल बोरिंग का यूज कर लिया। तो हम पहले ही मान के चलेंगे स्पेसिफिक बोरिंग का पैसा यूज किया, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जनरल बोरिंग का पैसा यूज करेंगे, ठीक। जनरल बोरिंग के केस में हम लोग क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन रेट निकालेंगे, आपका जनरल बोरिंग रेट निकालेंगे, ठीक जी सर। इसके ऊपर MCQ भी आता है। जनरल बोरिंग रेट में हम सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन रेट में हम जनरल बोरिंग कंसिडर करेंगे। जैसे मान लो मेरे पास ना टू बोरोइंग है, वन लाख की बोरोइंग है इलेवन परसेंट के हिसाब से और टू लाख की बोरोइंग है मान लो आपका ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से। तो मैंने क्या किया सर, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज इसमें से यूज किए क्वालिफाइड एसेट पे, कोई स्पेसिफिक बोरोइंग नहीं मान लो। तो ये पैसा मैंने इसमें से यूज किया, इसमें से यूज किया, हम हम मान के चलेंगे वेटेड एवरेज के हिसाब से हमने इस पैसे को यूज किया। तो यहाँ पे अगर कैपिटलाइजेशन रेट की बात करें तो eleven thousand, twenty four thousand, thirty five thousand divide by आपका टोटल लोन कितने से है सर, थ्री लाख से। तो जनरल बोरिंग का रेट आ गया, कैपिटलाइजेशन रेट आ गया thirty five thousand divide by आपका three lakh, eleven point six seven percent general borrowing rate आ गया। और अब मैंने जो पैसा यूज किया जनरल बोरोइंग से, मैं इससे इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक। चले जी सर, देखिए general borrowing cost, weighted average of expenditure incurred on qualified asset from general borrowing into capitalization rate, general borrowing rate, ठीक जी सर। जनरल बोरोइंग रेट कैसे कैलकुलेट होगा, total general borrowing cost for the period excluding specific borrowing into hundred divide by आपका, मतलब हंड्रेड अलग से मल्टीप्लाई किया, divide by weighted average of total general borrowing excluding specific borrowing. अब एक क्वेश्चन और अराइज होता है कि expenditure incurred on qualified asset हम कैसे कैलकुलेट करेंगे for the purpose of calculation of borrowing cost, ठीक जी सर। बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइजेशन कहता है जो भी आपने एक्सपेंडिचर इनकर्ड किया है क्वालिफाइड एसेट के ऊपर, जो आपने पेमेंट की कैश में, उसे हम कंसीडर कर लेंगे। अगर आपने कोई और एसेट ट्रांसफर की उसे हम कंसीडर कर लेंगे, ठीक। कभी कभी क्या होता है, मैंने कैश में पेमेंट नहीं की, जैसे मान लो सप्लायर कहता है कि साहब पैसे दे दो, देखो मैंने ये मटेरियल इस बिल्डिंग में लगाया है, मैं कहता हूं सप्लायर को कि अभी मेरे पास पैसे नहीं है, आप इसके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज कर लेना, तो इंटरेस्ट बियरिंग लाइबिलिटी आ जाएगी, ठीक जी सर। मेरी जो असेट है क्वालिफाइड एसेट, उसका कंस्ट्रक्शन तीन साल चलेगा। पहले साल बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज हुई है फिफ्टी थाउजेंड, तो अगले साल सर क्या होगा, ये अमाउंट भी पार्ट ऑफ द आपका कॉस्ट ऑफ क्वालिफाइड एसेट बन जाएगा for the purpose of calculation of borrowing cost, ठीक। अगर कोई प्रोग्रेसिव पेमेंट मिली, कोई ग्रांट का अमाउंट मिले, तो उसे हम क्या करेंगे, रिड्यूस कर देंगे। Expenditure on qualified asset include those expenditure that have resulted in payment of cash, transfer of other asset, assumption of interest bearing liability, amount of borrowing cost already capitalized, progress payment हम लोग क्या करेंगे सर, इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। देखिए मैं एक कंपनी हूं, मैं एक क्वालिफाइड एसेट का कंस्ट्रक्शन कर रही हूं, लेकिन मेरे पास ना सारा पैसा अपना है, मैंने कोई भी बोरिंग नहीं ले रखी, ना स्पेसिफिक बोरिंग ना जनरल बोरिंग। तो हम लोग क्या करेंगे, notional cost of capital consider नहीं करेंगे, नहीं करेंगे नोशनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक। अगर जनरल बोरिंग स्पेसिफिक बोरिंग है तो पहले किसे यूज करेंगे, आपका स्पेसिफिक बोरिंग को, ठीक जी सर। चलिए मैं आपको अब कुछ क्वेश्चन कवर कराऊंगा, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रिमेनिंग कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे।
Question number 1, Messrs First Limited began construction of a new factory building on 1 April 17. Messrs First Limited ने क्या किया, एक न्यू फैक्ट्री बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया, कब? 1 अप्रैल 17 को, ठीक। It obtained rupees 2 lakh as a special loan to finance the construction of the factory building on 1 April 17. 1 April 17 को हमने क्या क्या कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया और उसी दिन हमने क्या किया, 2 लाख का लोन ले लिया। Finance the construction of the factory building on 1 April 17 at an interest rate of 8% per annum. तो हम पहले क्या करेंगे, इस पैसे का यूज करेंगे और यहाँ पे स्पेसिफिक बोरिंग के केस में एक्चुअल बोरिंग यूज करेंगे, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट यूज करेंगे as reduce by temporary investment income, ठीक। Further expenditure on construction of the factory building was finance through other non specific loan. Detail of other outstanding non specific loan were आपका 3 बोरोइंग दे रखी है, 9%, 12% और 14% के हिसाब से, ठीक। तो अगर मैं जनरल बोरोइंग रेट निकालूं तो कितना आएगा, 4 लाख इंटू आपका 9%, 36,000 बोरोइंग कॉस्ट आपका in relation to 9% loan, 5 lakh into आपका 12%, 60,000 और 3 लाख इंटू 14%, 42,000। तो ड्यूरिंग द ईयर ये मेरी एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट इंकर्ड हुई है इन रिलेशन टू आपका जनरल बोरिंग 1,38,000 divide by non specific borrowing कितने से आएगी, 4 लाख प्लस 5 लाख प्लस आपका 3 लाख, 12 लाख। तो जो रेट आया है weighted average on general borrowing वो आया आपका 11.50%, ठीक जी sir. The expenditure that were made on the factory loading construction were as follows. 1 April को हमने 3 लाख का खर्चा किया। अब ये जो 3 लाख का खर्चा किया इसमें से हम लोग क्या करेंगे, 2 लाख का खर्चा ये है, मतलब 2 लाख का अमाउंट हम स्पेसिफिक बोरिंग का यूज करेंगे और बैलेंस आपका क्या करेंगे, जनरल बोरिंग से यूज करेंगे, ठीक जी सर। तो 2 लाख के ऊपर आपका 8% के हिसाब से इंटरेस्ट आ जाएगा 12 मंथ का। इसका एक अल्टरनेटिव भी है, मैं वो अल्टरनेटिव भी आपके साथ डिस्कस करूंगा, इसी क्वेश्चन में डिस्कस करूंगा, ठीक। अब 3 लाख का अमाउंट इनकर्ड किया, 1 लाख आपने कहां से इनकर्ड किया, जनरल बोरोइंग से। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, 11.5% आपका 12 मंथ का आ गया। 31 मई को ध्यान देना, यहाँ पे मंथ एंड है तो मई में आप बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं करेंगे। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और आपका मार्च, 10 मंथ की बोरिंग कॉस्ट आ जाएगी 240 के ऊपर। 1 अगस्त को 4 लाख सर आपका 8 मंथ की बोरिंग कॉस्ट आ जाएगी। 31 दिसंबर को आपका 360 है, 3 मंथ की बोरिंग कॉस्ट आ जाएगी, टोटल बोरिंग कॉस्ट आ गई। The construction of the factory building was completed by 31 March 18. As per the provision of AS 16, you are required to. Exam के लिए हम क्वालिफाई सेट में क्या कंस्ट्रक्शन असेट को क्वालिफाई मान के चलेंगे, परचेज असेट को क्वालिफाई मान के चलेंगे, ठीक। ये सारी बातें मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा एग्जाम पर्पस के लिए भी और प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, ठीक जी सर। थोड़ा सा वेट करते हैं अभी इसके लिए ना।
अभी टाइमिंग के लिए आपको बता देता हूं, अगर क्वेश्चन में कंस्ट्रक्शन ऑफ द असेट लिखा तो हम उसे एग्जाम पर्पस के लिए क्वालिफाई मान के चलेंगे। इसका एक एक्सेप्शन है, वो एक्सेप्शन भी मैं आपके साथ थोड़ी देर बाद डिस्कस करूंगा, ठीक जी sir. As per the provision of A sixteen you are required to calculate the amount of interest to be capitalised, ठीक है जी। Pass journal entry for capitalising the cost and borrowing cost, ये आपका कॉस्ट ऑफ द असेट आ गया एज पर ए एस टेन और ए सिक्सटीन के अकॉर्डिंग ये बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज्ड आ गई, ठीक जी सर। बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज का अमाउंट सर एक अल्टरनेटिव से और कैलकुलेट होता है, आइए उस अल्टरनेटिव को डिस्कस करते हैं। लिखेंगे आप, देखिए फर्स्ट अप्रैल को हमने क्या किया है, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है, बिल्कुल कर दिया sir. There must be borrowing cost, borrowing cost भी है, तो यहाँ पे तीनों कंडीशन आपकी क्वालिफाई हो रही है, expenditure incurred on qualify asset, necessary activity has been started और आपका there must be borrowing cost. अगर तीनों कंडीशन यहाँ पे क्वालिफाई हो रही है तो हम क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन स्टार्ट करेंगे। और क्योंकि स्पेसिफिक बोरोइंग में हम क्या करते हैं, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कंसीडर करते हैं, एट परसेंट है ना जी सर, सिक्सटीन थाउजेंड आ गया आपका specific borrowing cost as reduced by temporary investment income from such specific borrowing, वो है नहीं, ठीक जी सर। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, वेटेड एवरेज अमाउंट कैलकुलेट करेंगे। आउट ऑफ थ्री लाख टू लाख हमने स्पेसिफिक बोरोइंग से यूज किया, वन लाख आपका किससे यूज कर लिया, जनरल बोरोइंग से, ठीक जी सर। टू फोर्टी जनरल बोरोइंग से, फोर लाख जनरल बोरोइंग से, थ्री सिक्सटी आपका जनरल बोरोइंग से। ये जो वन लाख अमाउंट है ये आपका ईयर के फर्स्ट डे पे हमने यूज किया है तो पूरे ट्वेल्व मंथ का आ जाएगा वन लाख। ये जो टू फोर्टी है ये आपका टेन मंथ का आ जाएगा टू लाख। ये जो आपका फोर लाख है ये आपका एट मंथ का आ जाएगा two lakh sixty six thousand six six seven. Weighted average amount from general borrowing three sixty है थ्री मंथ का नाइन्टी थाउजेंड। ये अमाउंट हमने इनकर्ड किया है ऑन एंड वेटेड एवरेज के बेस पे जनरल बोरोइंग से कितना, six lakh fifty six thousand six six seven into आपका eleven point five percent, seven five five one seven plus आपका sixteen thousand, nine one five one seven. ये देखिए, चलें आगे जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन टू बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन टू और क्वेश्चन वन में एक मेजर डिफरेंस क्या है, पहले मैं उसको आपको एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद हम क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। देखिए क्या लिखते हैं, on first April twenty three Green Limited started the construction of office building, qualify asset है। The land under the building is regarded as a separate asset and is not a part of the qualify asset, ठीक है जी।
For the purpose of construction of the building, the company raised a specific loan of 14 lakh from a bank at an interest rate of 12% per annum. देखिए हमने यहाँ पे 14 लाख का लोन रेज किया, एक बार यहीं पे रुकेंगे और आप क्वेश्चन आगे पढ़ेंगे, मेरी बात सुनेंगे ध्यान से। फर्स्ट अप्रैल को ही हमने ये लोन लिया है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो अमाउंट जो यूज हुआ वो 4 लाख हुआ है, यहाँ पे 14 लाख हुआ है, मतलब 10 लाख आपका अनयूज्ड है। तो स्टूडेंट को क्या कंफ्यूजन होती है, उनको लगता है कि 4 लाख के ऊपर बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज होगी यहाँ पे ना। लास्ट वाले क्वेश्चन में ये प्रॉब्लम क्यों नहीं आई, क्योंकि वहाँ पे जितना हमने स्पेसिफिक लोन ले रखा था उससे ज्यादा खर्चा स्टार्टिंग में ही कर दिया, तो ये पूरा लोन यहाँ पे कंज्यूम हो गया था, तो ये प्रॉब्लम नहीं आई। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो लोन है वो पूरा यहाँ पे कंज्यूम नहीं हुआ, स्पेसिफिक लोन ना, सिर्फ 4 लाख यहाँ पे यूज हुआ था। स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन रहती है कि 4 लाख के ऊपर हम बोरिंग कॉस्ट क्यों नहीं कैलकुलेट कर रहे हैं। मैं आपको बता दूँ क्योंकि ये स्पेसिफिक बोरिंग है और स्पेसिफिक बोरिंग में कहीं पर भी सर पूरे एएस की दुनिया में ना कहीं पे भी, इवन आपको मैं बता दूँ ca final में इंड एस 23 में भी, इंटरनेशनली आई एस 23 में भी कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ है कि आप क्या करेंगे, इसे प्रोपोर्शनेट बेस पे कंसिडर करेंगे या इसका रेट कैलकुलेट करेंगे। सिंपल लिखा हुआ है actual borrowing cost as reduced by temporary investment income, ठीक जी सर। हाँ, इस डेट पे आपकी तीनों कंडीशन क्वालिफाई हो जाती है तो हम क्या करेंगे, इस डेट से कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक। तो 14 लाख के ऊपर यहाँ पे क्या आएगा, आपका बोरिंग कॉस्ट आ जाएगी, ठीक जी sir, as reduced by temporary investment income. An interest income of 15,000 was earned on this loan while it was held in anticipation of payment, ठीक है। The company other outstanding loan on 1 April 23 were as follows. Company के अदर आउटस्टैंडिंग आपके लोन है, ये आपकी जनरल बोरोइंग आ गई, ठीक। तो जनरल बोरोइंग का रेट कितने से आएगा, 20 लाख इंटू आपका 15%, 3 लाख प्लस आपका 240 डिवाइड बाई 50 लाख, 10.8% आ गया आपका जनरल बोरोइंग रेट। चलें जी sir. The construction of building started on 1 April 23 and was completed on 31 January 24. अब यहाँ पे स्टूडेंट की क्वेरी आती है कि सर अगर आप देखेंगे तो कंस्ट्रक्शन 10 मंथ में कंप्लीट हो गया, तो क्या ये क्वालिफाई सेट हो सकती है? सर एग्जाम के क्वेश्चन में क्लियर लिख रखा है कि ये क्वालिफाई सेट है। अगर ये क्वालिफाई सेट ना लिखता तो क्या करते हैं, इसका आंसर मैं थोड़ा सा आपको रुक के दूँगा, आप थोड़ा सा वेट कीजिए, ठीक, क्योंकि मेरे को ना बहुत सारी प्यारी प्यारी बातें आपके साथ डिस्कस करनी एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से ना, और मैं उनको प्रैक्टिकल लाइफ के साथ भी कोरिलेट करके दिखाऊँगा आपको ना। When it was ready for it intended use, ठीक है जी, इस डेट पे असेट रेडी टू यूज होगी तो इस डेट पे हम लोग क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन बंद कर देंगे और as per the provision of A S 10 जिस डेट पे असेट रेडी टू यूज होती है उस डेट से हम क्या करते हैं, डेप्रिसिएशन चार्ज करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक जी sir. Up to the date of completion of the building the following payment were made to the contractor. 1 April को 4 लाख, ये आपकी स्पेसिफिक बोरोइंग आ गई, 10 लाख स्पेसिफिक बोरोइंग आ गई। अब यहाँ पे जो 1 अगस्त से हमने अमाउंट इनकर किया ना, इसके ऊपर हम बोरोइंग कॉस्ट ना 1 अप्रैल से ही कैलकुलेट करें क्योंकि ये स्पेसिफिक बोरोइंग है, ठीक। 1 दिसंबर 25 लाख जनरल बोरोइंग से आ जाएगा, 31 जनवरी को आपका 5 लाख जनरल बोरोइंग से आ जाएगा। ये बिल्कुल आपका उस डेट पे अमाउंट इनकर्ड हुआ जिस डेट पे असेट रेडी टू यूज है, तो इसकी बोरोइंग कॉस्ट जीरो आ जाएगी, ठीक जी सर। तो 14 लाख पे आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 12%, बोरोइंग कॉस्ट आ गया आपकी 140 माइनस आपका 15,000, 125 आपकी जो बोरोइंग कॉस्ट आएगी कौन सी आ जाएगी, स्पेसिफिक बोरोइंग कॉस्ट। ये देखिए 125 नेट आ गया, ठीक जी सर। अब आपने जनरल बोरोइंग से जो 25 लाख अमाउंट इनकर किया है, दिसंबर जनवरी 2 मंथ का आ जाएगा जी सर, 10.8% के हिसाब से 45,000, तो 125 प्लस 45,000 आपका 170 आ गया, ये आपका इंटरेस्ट आ गया, ये आपका जो अमाउंट इनकर किया वो आ गया, बिल्डिंग की कॉस्ट आ गई। अल्टरनेटिव एंट्री में हमने इसको टू बैंक कर दिया, मतलब यहाँ पे मान के चले कि अभी इंटरेस्ट पे नहीं किया है तो इंटरेस्ट पेबल आ गया, यहाँ पे हमने इंटरेस्ट पे कर दिया। चलें जी सर, चलिए क्वेश्चन में एक अल्टरनेटिव और भी है इसको कैलकुलेट करने का, मैं पहले उस अल्टरनेटिव को आपको करा रहा हूँ, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे क्वेश्चन की बाकी रिक्वायरमेंट रीड करेंगे और सोल्व करेंगे आगे क्वेश्चन को ना। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, 4 लाख का अमाउंट अलग कंसीडर किया, 10 लाख का अमाउंट अलग कंसीडर किया, लेकिन बोरोइंग कॉस्ट कैलकुलेट करते हुए 10 मंथ ही कंसीडर किया है। बोरोइंग कॉस्ट कैलकुलेट करते हुए 10 मंथ ही कंसीडर किया। अल्टरनेटिव में हम क्या करेंगे, स्पेसिफिक बोरोइंग बताओ कितने से, सर 14 लाख से, रेट ऑफ इंटरेस्ट 12% से, कितने मंथ का, 10 मंथ का, 140। टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम सर 15,000 दे रखी, 125 आ गया। जनरल बोरिंग से वेटेड एवरेज अमाउंट कितना इंकर्ड हुआ, 25 लाख 2 मंथ, 4,16,667, और जो ये 5 लाख का अमाउंट है ये आपका जीरो टाइम पीरियड है, 416667, ठीक जी सर। जनरल बोरिंग रेट कितने से है सर, 10.8%, ये अमाउंट आपका आ गया 45,000, 170 बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज हो जाएगी, ठीक जी sir. Calculate the amount of borrowing cost capitalised, ये हमने कैलकुलेट कर लिया। अल्टरनेटिव आंसर ये देखिए मैंने आगे आपको करा रखा है यहाँ पे। चलें जी सर, इनिशियल जनरल एंट्री आपने पास करनी, हमने एंट्री पास कर दी। डेप्रिसिएशन आपने बिल्डिंग के ऊपर कैलकुलेट करना है। The life of the building is estimated to be 20 year and depreciation is calculated on straight line method. इस क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे ना तो कंपोनेंट नहीं दे रखे हमें बिल्डिंग के ना, कई बार बिल्डिंग के कंपोनेंट देगा तो हम लोग क्या करेंगे, as per AS 10 component base पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे, ठीक जी सर। तो 45,70,000 डिवाइड बाई आपका आएगा 20 ईयर डिवाइड बाई 12 इंटू 2, डेप्रिसिएशन आ गया आपका 38083।
ये देखिए, उसके बाद क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है क्लोजिंग कैरिंग अमाउंट, तो हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट में से डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, ये आपका क्लोजिंग कैरिंग अमाउंट आएगा। ठीक जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन तीन को डिस्कस करने से पहले मेरे को आपके साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट डिस्कस करने हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रैक्टिकल लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक जी सर, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूँगा और हम क्वेश्चन आंसर फॉर्म में अब बात करेंगे। आप जब इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आपने क्या करना है, जब मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछूँ ना तो आप कमेंट में टाइम लिख के कमेंट में लिख सकते हैं कि इस टाइम पे आपने क्वेश्चन पूछा था। जैसे मान लो ये अभी वीडियो का टाइम मान लो ट्वेंटी मिनट्स है, तो आप ना कमेंट में ट्वेंटी लिख के आगे अपना आंसर जरूर लिखें। ठीक जी सर, मैं आपको टाइम दूँगा आंसर देने का। देखिए क्वेश्चन ये है कि जो क्वालिफाई असेट होती है, क्या वो केवल वो असेट होती है जिसका कंस्ट्रक्शन होता है, या वो परचेज असेट भी हो सकती है? क्या केवल कंस्ट्रक्शन असेट होती है या वो परचेज असेट भी हो सकती है क्वालिफाई असेट ना? आराम से आंसर दीजिए आप। सर हमने आंसर दे दिया है। ठीक, अब आप मेरी बात सुनिए। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि सर जो कंस्ट्रक्शन असेट है ना वो क्वालिफाई होती है। मैंने कहा परचेज क्यों नहीं हो सकती? सर परचेज तो आज हम गए और हमने असेट परचेज कर ली, परचेज असेट तो क्वालिफाई हो नहीं सकती क्योंकि ट्वेल्व मंथ उसमें लगेंगे नहीं एक्वायर करने में। दोस्त बात सुनिए ध्यान से, अगर ऐसा होता तो फिर ए एस सिक्सटीन ना क्वालिफाई असेट ना बोल के पता क्या बोलता, कंस्ट्रक्शन क्वालिफाई असेट या कंस्ट्रक्शन असेट बोलता वो ना। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कहीं पर भी ए एस सिक्सटीन ने सर कंस्ट्रक्शन स्पेसिफाई नहीं किया, उसने क्वालिफाई असेट स्पेसिफाई किया और क्वालिफाई असेट में उसने बोल दिया है असेट में आपका कंस्ट्रक्शन हो सकता है। देखिए capitalisation of borrowing cost, borrowing cost that are directly attributable to the acquisition मतलब परचेज, कंस्ट्रक्शन और प्रोडक्शन ऑफ ए क्वालिफाई असेट। अच्छा, तो क्वालिफाई असेट सर परचेज भी हो सकते हैं? बिल्कुल सर, कैसे एक्सप्लेन करो। देखिए दोस्त, मेरे को ऑफिस के लिए बिल्डिंग चाहिए थी, मैं एक बिल्डर के पास जाता हूँ, मैंने कहा साहब ऐसे ऐसे ना बिल्डिंग चाहिए ऑफिस के लिए। उसने कहा हम सब हम लोग ना एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। मैंने कहा कब कंप्लीट होगा कंस्ट्रक्शन? उसने कहा तीन साल बाद। मैंने कहा ठीक है मैं तीन साल बाद आता हूँ। कहता साहब कैसी बातें कर रहे हो? मैंने कहा क्यों? तीन साल के बाद हम बिल्डिंग आपको दे नहीं पाएँगे क्योंकि अभी हमने ना हंड्रेड ऑफिस का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर रखा है, जिसमें से सेवेंटी ऑफिस तो बिक चुके हैं, सिर्फ थर्टी ऑफिस बचे हुए हैं। और मैंने कहा यार ये तो बात बनेगी नहीं। तो मैंने कहा क्या अल्टरनेटिव है? उसने कहा अल्टरनेटिव है कि आप आज ऑफिस बुक करा लो, हम तीन साल के बाद आपको ऑफिस हैंड ओवर कर देंगे। ठीक जी सर। मैंने कहा ठीक है, मेरे पास पैसे नहीं है, अब मैंने लोन लिया और ऑफिस बुक करा लिया और बिल्डर को पेमेंट कर दी। मेरे लिए एसेट कंस्ट्रक्शन असेट है या परचेज असेट है? सर आपके लिए तो परचेज असेट है। मैं इसे एक्वायर कब करूंगा सर? तीन साल के बाद, तो मेरे लिए क्वालिफाई असेट हो जाएगी। तो प्रैक्टिकल लाइफ में सर क्या है, परचेज असेट और कंस्ट्रक्शन असेट दोनों क्वालिफाई हो सकती है, provided necessarily substantial period of time लगे उसको एक्वायर करने में, कंस्ट्रक्शन करने में। ठीक जी सर। अब एग्जाम पर्पज के लिए सर हम क्या करें? देखिए पहले प्रैक्टिकल लाइफ की बात करें तो इस क्वेश्चन में क्लैरिटी आ गई आपको।
कि जो आपकी क्वालिफाइड असेट है वो कंस्ट्रक्शन वाली भी हो सकती है, परचेज भी हो सकती है। सर बिल्कुल क्लैरिटी आ गई है। प्रैक्टिकल लाइफ में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ना डॉक्यूमेंट चेक कर लेंगे कि जो असेट एक्वायर कर रहे हैं उसको एक्वायर करने में, परचेज कर रहे हैं उसको परचेज करने में सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है नहीं लग रहा नेसेसरली, और अगर असेट का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो उसके कंस्ट्रक्शन में necessarily substantial period of time लग रहा है नहीं लग रहा। अब बात करते हैं एग्जाम पर्पज की। देखिए एग्जाम पर्पज में हमारे पास सिर्फ एक सेंटेंस लिखा होगा कि असेट परचेज की है या इस असेट का कंस्ट्रक्शन किया है, और कोई डॉक्यूमेंटेशन अलग से प्रोवाइड नहीं दी किया जाएगा, ठीक। तो अब हम एग्जाम पर्पज के लिए क्या करें, आप प्लीज ये बातें लिख लें। हम एग्जाम पर्पज के लिए क्या करेंगे, पहला पॉइंट, कंस्ट्रक्शन असेट को हमेशा क्वालिफाई मान के चलेंगे। इसका एक एक्सेप्शन है, अभी एक्सेप्शन भी लिखवाऊंगा आपको, ठीक। कंस्ट्रक्शन असेट को हम क्या करें, क्वालिफाई मान के चलेंगे। जैसे कोई भी क्वेश्चन आता है जिसमें अगर कंस्ट्रक्शन ऑफ असेट है तो हम लोग क्या करें, क्वालिफाई मान के चलेंगे, ठीक। एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्शन ये है, अगर क्वेश्चन में ही हमें सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम दे दिया जाता है और construction period substantial period of time से कम है, जैसे मान लो क्वेश्चन ने बोल दिया कि सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम आपका ट्वेल्व मंथ है और कंस्ट्रक्शन आपने फर्स्ट अप्रैल को स्टार्ट किया और थर्टी फर्स्ट जनवरी को कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कंस्ट्रक्शन जो पीरियड है वो आपका सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम से कम है, तो फिर ये क्वालिफाई नहीं है। तो पहला पॉइंट क्या बनेगा एग्जाम पर्पज के लिए, कंस्ट्रक्शन असेट को हम हमेशा क्वालिफाई मान के चलेंगे, एक्सेप्ट इन ए केस सर जहां पे असेट का कंस्ट्रक्शन है, कंस्ट्रक्शन पीरियड जो है वो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम से कम और substantial period of time question ने मेंशन कर रखा, अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो हम कंस्ट्रक्शन असेट को क्वालिफाई मान के चलेंगे, ठीक जी सर। सेकंड, प्राइमा फेसी हम लोग परचेज असेट को क्वालिफाई नहीं मान के चलेंगे। जैसे हमने ट्रक परचेज कर लिया, आपने कोई मशीन परचेज कर ली, किसी असेट के अगेंस्ट आपने एडवांस दे दिया, प्राइमा फेसी हम परचेज असेट को क्वालिफाई नहीं मान के चलेंगे। लेकिन इसका एक्सेप्शन, इसका एक्सेप्शन क्या है, अगर परचेज असेट या किसी असेट के अगेंस्ट हमने एडवांस दिया है, अगर परचेज असेट या किसी असेट के अगेंस्ट हमने एडवांस दिया और वो जो हमने असेट के अगेंस्ट एडवांस दिया है या जो असेट परचेज है वो क्वालिफाई असेट से रिलेटेड है। जैसे मान लो हम एक मॉल का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, ठीक जी सर, अब मॉल के कंस्ट्रक्शन में दो साल लगेंगे, हमने क्या किया, कंस्ट्रक्शन में ही ना हम इनबिल्ट एसी लगवाएंगे बिल्डिंग के अंदर। आपका जो इनबिल्ट एसी होगा उसको हो सकता है लगने में दो महीने लगे, लेकिन वो क्योंकि कंप्लीट कंस्ट्रक्शन का पार्ट है, हम लिफ्ट लगवाएंगे, वो कंप्लीट कंस्ट्रक्शन का पार्ट है तो वो क्वालिफाई असेट बन जाएंगी। तो आप लिखेंगे एग्जाम पर्पज के लिए प्राइमा फेसी हम परचेज असेट को क्वालिफाई नहीं मानेंगे, लेकिन अगर परचेज असेट या advance against any asset qualify asset से रिलेटेड है तो उनको भी हम लोग क्या करेंगे, क्वालिफाई मान के चलेंगे, ठीक जी सर। वर्किंग कैपिटल में अगर हमने पैसा लगाया, देखिए दो चीजें होती है, एक होती है working capital loan, working capital loan आपका जनरल बोरिंग का पार्ट बनेगा। एक होता है कि हमने पैसे को वर्किंग कैपिटल में यूज किया, रूटीन में यूज किया अपना करंट लायबिलिटी वगैरह पे करने के लिए, ठीक जी सर, तो वो आपको क्वालिफाई असेट कभी भी नहीं होगी। चले जी सर आइए, Question number third, Expert Limited issued 12% secure debenture of 100 lakh on 1 June 19। Expert Limited ने क्या किया, 12% सिक्योर डिबेंचर इशू किए हैं 100 लाख के 1 जून को, ठीक है, डेट का ध्यान रखना। Money raise from debenture to be utilised as under, जो हमने मनी रेज की डिबेंचर से उसको हम ऐसे यूटिलाइज करेंगे। Intended purpose amount rupees in lakhs, ठीक जी sir. Construction of factory building आपका 40 लाख है। अब अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं कर रखा कि आपका सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम कितना है, ठीक, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इस कंस्ट्रक्शन असेट को क्वालिफाई मान के चलेंगे, चाहे 12 मंथ से भी कम टाइम पीरियड क्यों ना लगा हो, ठीक जी sir. Working capital not qualify, purchase of machinery not qualify, purchase of furniture not qualify, purchase of truck not qualify, ठीक। Interest on debenture for the financial year 1920 was paid by the company. अब इंटरेस्ट कितना आएगा 1920 के लिए, आपका 100 लाख इंटू 12%, 12 मंथ का है, फर्स्ट जून से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक 10 मंथ बनेंगे, इंटू आपका टेन, 10 लाख का आ गया। During the year the company invested idle fund of 5 lakh out of money raise from debenture. अब ये देखिए, हमने सारा पैसा एक साथ यूज नहीं किया और कुछ पैसे को क्या किया, इन्वेस्ट कर दिया in bank fix deposit and earn interest of 50,000। तो अपनी जो बोरिंग कॉस्ट आएगी वो कितनी आएगी, 950 आ जाएगी। In March 20 construction of the factory building was not completed, it is expected that it will take another 6 month. यहाँ पे तो आपका अभी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुआ, 6 महीने और लगेंगे, 10 मंथ लग चुके, तो ये तो आपका क्लियर केस है कि ये असेट क्वालिफाई असेट है। लेकिन मैं आपको एग्जाम के लिए बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट हो भी जाती है असेट तो भी हम इसे क्वालिफाई मान के चलते हैं, ठीक। हाँ, अगर इसी क्वेश्चन में क्वेश्चन ही बोल देता कि substantial period of time 12 month है और यहाँ पे 10 मंथ में असेट कंप्लीट हो रही है, फिर ये क्वालिफाई नहीं होती। मैंने आपके सार, आपको, आपको सारे कॉम्बिनेशन यहाँ पे कवर करा दिए। In March 20 machinery was installed and ready for it intended use, ठीक है जी, ये आपका not qualify. Furniture was put to use at the end of the March 20, not qualify. Truck is going to be received in April, not qualify, ठीक जी सर। लेकिन हाँ, एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मान लो ये जो मशीनरी है या कोई आपने फर्नीचर परचेज किया और वो कंस्ट्रक्शन असेट का पार्ट है, इसके अंदर सर वो यूटिलाइज होंगे, ठीक जी सर, तो फिर ये असेट भी क्या बन जाएंगे आपकी क्वालिफाई असेट बन जाएगी, ठीक जी सर। आगे लिखते हैं, you are required to show treatment of interest as per A S 16 in respect of borrowing for the year ended. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 950 की जो बोरोइंग कॉस्ट है उसे इन सब में एलोकेट करेंगे और इन रिलेशन टू आपका कंस्ट्रक्शन ऑफ फैक्ट्री बिल्डिंग को कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी sir. 950 into forty divide by hundred, three eighty क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे। और बाकी जो बोरिंग कॉस्ट आपका purchase of machinery, purchase of आपका फर्नीचर, Purchase of truck, working capital, ठीक, इन सब की बोरोइंग कॉस्ट हम क्या करेंगे, पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ेंगे। निक्का लिमिटेड एन लिमिटेड एक कंपनी है, has obtained a term loan of 620 lakh for a complete renovation and modernization of its factory on 1st April X1. Nikka limited ने क्या किया, टर्म लोन लिया 620 लाख का, जिसमें वो कंप्लीट रिनोवेशन कराएगा और मॉडर्नाइजेशन कराएगा अपनी फैक्ट्री का। फर्स्ट अप्रैल एक्स वन को उसने लोन लिया है। Plant and machinery was acquired under the modernisation scheme. अब ये देखिए, मॉडर्नाइजेशन स्कीम में हम प्लांट एंड मशीनरी को एक्वायर करेंगे तो ये भी आपकी क्वालिफाई सेट बन जाएगी। And installation was completed on thirty April X two. Installation आपका नेक्स्ट ईयर के थर्टी अप्रैल को कंप्लीट होती है, मतलब इंस्टॉलेशन कंप्लीट नेक्स्ट ईयर के थर्टी अप्रैल को कंप्लीट होती है थर्टीन मंथ में, ठीक। An expenditure of 510 lakh was incurred on installation of plant and machinery, ठीक है जी, तो ये आपका क्वालिफाई सेट बन गई। 54 lakh has been advanced to supplier for additional asset acquired on 25th April, which were to be also installed on 30th April X2. अब ये देखिए, जो हमने 54 लाख का अमाउंट इनकर किया वो असेट के अगेंस्ट एडवांस दिया है, तो क्योंकि ये जो असेट आएगी ये भी इसी असेट के साथ इंस्टॉल होगी तो क्वालिफाई असेट बन जाएगी, ठीक। Which were also installed on 30th April X2 and the balance loan 56 lakh has been used for working capital purpose. इससे रिलेटेड बोरोइंग कॉस्ट हम क्या करेंगे, पी अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे, ठीक जी सर। एक सेकंड, आगे लिखता है management of Nikka limited consider the 12 month period as substantial period of time to get the asset ready for its intended use. यहाँ पे क्लियर उसने लिख दिया कि 12 मंथ को हम सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेंगे। अब मान लो यहाँ पे जो आपका प्लांट एंड मशीन इंस्टॉल होती है, मॉडर्नाइजेशन स्कीम कंप्लीट होती है 12 मंथ से कम, तो फिर वो आपकी क्वालिफाई सेट नहीं बनेगी, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन ने साफ कह दिया कि 12 मंथ को आपने मान के चलना, तो हम एक्चुअल जो टाइम पीरियड लगेगा उसका 12 मंथ के साथ कंपेरिजन करेंगे, ठीक। Management of Nikka limited consider the 12 month period as substantial period of time to get the asset ready for its intended use. The company has paid total interest of 68.2 lakh. आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या बन जाएगा, 68.2 डिवाइड बाय 620, 11% हो गया, ठीक। During the financial year X1 X2 on the above loan, the accountant seek your advice how to account for the interest paid in the books of account. Will your answer be different? ये अपने आप में एक अलग क्वेश्चन होगा, तो हम पहले एक्सप्लेन करेंगे कि बोरोइंग कॉस्ट जो है हम उसे कैपिटलाइज करेंगे अगर वो in relation to qualify asset है। अगर बोरोइंग कॉस्ट हम इनकर करते थे देन ऑन क्वालिफाई असेट, तो उसे क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे। मैं एक बार ना यहाँ पे आपके साथ ना हल्का सा डिस्कस कर लेता हूँ कि आपको एएस का आंसर कैसे लिखने चाहिए। डिटेल वीडियो मैंने अलग से शेयर कर रखी है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक जी सर। देखिए एएस के क्वेश्चन ना आपके तीन तरीके से आते हैं। एक आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है, प्योर प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे अपने पहले दो क्वेश्चन ये प्योर प्रैक्टिकल क्वेश्चन थे। अगर प्योर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता ना, प्लीज आप एक काम जरूर करें, आप ना एएस का नेम एंड नंबर जरूर लिख के आए, कोई बुराई नहीं उसमें। Calculation of amount of borrowing cost capitalised as per AS 16 borrowing cost, ठीक जी सर। अगर आपका थियोरेटिकल क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन आ गया कि डिफाइन क्वालिफाई असेट, तो उस केस में भी आप क्या करेंगे, एएस का नेम और नंबर जरूर लिख के आए। एक क्वेश्चन आता है आपका case study based question. Case study base में बेसिकली क्या होता है, वो आपको एक केस दे देगा, जैसे यहाँ पे एक उन्होंने केस दे दिया और पूछेगा आपसे कि इसका ट्रीटमेंट बताइए। जैसे यहाँ पे ये केस दे दिया, इसका ट्रीटमेंट बताइए, तो उस केस में हम क्या करेंगे, आंसर को ना तीन पार्ट में लिखेंगे। पहले पार्ट में हम क्या करेंगे, प्रोविजन लिखेंगे as per the respective AS. तो आप सबसे पहले पार्ट में क्या करेंगे, प्रोविजन एज पर एएस, और उस केस में आप क्या करेंगे, एएस का नेम एंड नंबर दोनों चीजें लिखें। उसके बाद आप क्या करेंगे, in the given case, given case को आप एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद फिर आप कंक्लूजन लिखेंगे। बाकी इन बातों को मैंने और डिटेल में डिस्कस कर रखा है, मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, ठीक जी सर। तो हम पहले यहाँ पे बताएंगे कि जो बोरोइंग कॉस्ट है in relation to qualify asset हम उसे क्या करेंगे, कैपिटलाइज करेंगे, ठीक। Borrowing cost other than in relation to qualify asset हम क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे। फिर हम बताएंगे कि गिवन क्वेश्चन में आपको क्वालिफाई असेट कौन कौन सी है। एक है आपका प्लांट एंड मशीनरी और एक जो आपने एडवांस दिया एडिशनल असेट के लिए, ठीक। तो इनसे रिलेटेड बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज हो जाएगी और वर्किंग कैपिटल आपका क्वालिफाई असेट नहीं तो borrowing cost in relation to working capital क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। तो 68.2 डिवाइड बाय 620 इंटू आपका 510, borrowing cost in relation to आपका प्लांट एंड मशीनरी कैपिटलाइज हो जाएगी। एडिशनल असेट सर आपका 54 लाख की है तो 5.94 आ गया। वर्किंग कैपिटल में आपने पैसा यूज किया 56, 6.16 आपका बोरोइंग कॉस्ट पीएनएल अकाउंट में चली जाएगी, ठीक जी सर। आगे क्वेश्चन लिखता, will your answer be different, क्या आपका आंसर डिफरेंट होगा if the whole process of the renovation and modernisation get completed by 28 February. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो 11 मंथ में आपने कंप्लीट कर लिया है और क्वेश्चन में क्लियर लिखा है सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम कितना 12 मंथ है, तो हम लोग क्या करेंगे, सारी बोरोइंग कॉस्ट को पीएनएल अकाउंट के अंदर लेके चले जाएंगे, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि जो क्वालिफाई असेट होती है क्या वो कंस्ट्रक्शन असेट होती है, परचेज होती है, हमने इस बात को डिस्कस कर लिया, ठीक जी सर। अब मेरा अगला क्वेश्चन है कि जो क्वालिफाई असेट होती है क्या उसमें प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आता है या इन्वेंट्री भी आ सकती है? आराम से सोच के आंसर दीजिए। सर देखिए एक बात तो हमें समझ में आ गई है, इन्वेंट्री होनी चाहिए यहाँ पे। मैंने कहा क्यों? क्योंकि सर क्वेश्चन में लिखा क्वालिफाई असेट, अगर उसे सिर्फ पीपी कवर करना होता तो क्वालिफाई पीपी नहीं बोलता, बिल्कुल ठीक है। मैं आपको बता दूं क्वालिफाई असेट में प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आ सकती है अगर उसको एक्वायर करने में, कंस्ट्रक्शन करने में सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम लगता है, ठीक। इन्वेंट्री आ सकती है, अब जैसे जो हार्ड ड्रिंक बनती है उसमें टू ईयर थ्री ईयर प्रोसेस में लगते हैं, तो भी आपकी क्वालिफाई असेट है अगर लोन लेके आपने हार्ड ड्रिंक का प्रोडक्शन किया। ठीक जी सर। मैंने एक प्रॉपर्टी एक्वायर की है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, क्योंकि मैं आगे उसे रेंट पे दूँगा, वो कवर हो जाएगी। अगर मान लो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को कंस्ट्रक्शन करने में या एक्वायर करने में सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगता है, इंटेंजिबल असेट है, वो भी आपके यहाँ कवर हो जाएगी। ठीक, पॉइंट नंबर नाइन पे आएँगे। Qualify asset may be any of the following depending on the circumstances. Property, plant and equipment, चाहे हम परचेज करें कंस्ट्रक्शन करें, अगर सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है। इन्वेंट्री अगर सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है। इंटेंजिबल असेट अगर सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी अगर सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है। अगर मान लो मैं किसी कंपनी के शेयर एक्वायर करता हूँ, डिबेंचर एक्वायर करता हूँ, वो तो हमें इमीडिएटली मिल जाएँगे, तो उनमें सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेगा नहीं, तो वो कभी भी क्वालिफाई नहीं होंगे। तो आप यहाँ पे ना लिख लेंगे स्टार लगा के, investment in shares and debentures, investment in shares and debentures can not be qualify asset. Investment in shares and debentures can not be qualify asset. ठीक जी सर। चलिए अब मैं आपके साथ एक क्वेश्चन डिस्कस करूँगा। क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले ना मैं एक केस डिस्कस करूँगा आपके साथ ना, उस केस में कॉन्सेप्ट आ जाएगा। देखिए होता क्या है, एक कंपनी है एच लिमिटेड, ये होल्डिंग कंपनी है। होल्डिंग कंपनी कौन सी कंपनी होती है? वो कंपनी जो दूसरी कंपनी को कंट्रोल करती है, जिसे कंट्रोल किया जाता है उसे सब्सिडरी कंपनी बोलते हैं। वो आपकी सारी बातें मानती है, वो आपकी सब्सिडरी है। आप उसकी बातें मानते हो तो फिर आप सब्सिडरी, वो होल्डिंग है। ठीक जी sir, holding company subsidiary company. ठीक जी सर। सब्सिडरी कंपनी ने क्या किया, बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करना था, उसने आइडेंटिफाई किया कि जो बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन है ये उसके लिए क्वालिफाई असेट है, क्योंकि इसको कंस्ट्रक्शन करने में उसे सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लग रहा है। ठीक जी सर। अब उसके लिए पैसे चाहिए, उसने क्या किया, पेरेंट कंपनी को फोन किया, पापा पैसे चाहिए। होल्डिंग कंपनी ने बोला मैं आपको पैसे अरेंज करके देता हूं, मेरे पैसे वापस कब दोगे? सब्सिडरी ने कहा साहब मैं आपके पैसे वापस नहीं दूँगी। तो होल्डिंग ने कहा एक काम करते हैं, आप इक्विटी शेयर इशू कर दो। ठीक, जो सब्सिडरी कंपनी वो क्या करेगी, इक्विटी शेयर इशू कर देगी, और होल्डिंग कंपनी क्या करेगी, सब्सिडरी कंपनी के इक्विटी शेयर में पैसा लगा देगी। ठीक, तो यहाँ पे आ जाएगा investment in equity share of S limited. पापा कंपनी के पास, पेरेंट कंपनी के पास पैसे नहीं थे, उसने क्या किया, लोन ले लिया।
इसने लोन लिया, ठीक जी सर। तो मेरा आप लोगों से क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि क्या यहाँ पे बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज होगी एच के पॉइंट ऑफ व्यू से या एस के पॉइंट ऑफ व्यू से या नहीं होगी? आराम से एक बार केस को समझिए और फिर आंसर दीजिए। एच ने क्या किया, क्वालिफाइड एसेट का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया है, इसके लिए जो पैसे हैं वो एच ने भेजे हैं, एच ने इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट कर दिया और एच ने लोन लिया है। पहले एस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, ये क्वालिफाइड एसेट है, हाँ जी सर। अब जो पैसे हैं लोन के रूप में है या कैपिटल के रूप में? सर कैपिटल के रूप में, और कैपिटल में हम लोग नोशनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं लेते, तो इसके लिए there is no borrowing, no borrowing cost, no capitalisation, no borrowing cost, ठीक जी सर। अगर एच के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसके पास बोरोइंग कॉस्ट है, लेकिन इसने जो पैसा लगाया वो इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी शेयर में लगाया, investment in equity share is not a qualified asset. तो यहाँ पे एच के पॉइंट ऑफ व्यू से बोरोइंग कॉस्ट है लेकिन क्वालिफाइड एसेट नहीं है, इसलिए जो आपका बोरोइंग कॉस्ट है कहां चली जाएगी, पी एंड एल अकाउंट के अंदर, ठीक जी सर। चलिए क्वेश्चन 5 इसी के ऊपर है। Take Limited has borrowed rupees 30 lakh from State Bank of India during financial year 13-14. Take Limited company है टी लिमिटेड, उसने क्या किया, लोन लिया है एसबीआई से। Take Limited has borrowed 30 lakh from SBI during the financial year 13-14. The borrowing are used to invest in share of Give Limited, a subsidiary company of Take Limited, which is implementing a new project estimated to cost of 50 lakh. इसने क्या किया, जो 30 लाख का लोन लिया ना, ये इन्वेस्ट कर दिया जी लिमिटेड में, और ये न्यू प्रोजेक्ट क्या कर रही है, इंप्लीमेंट कर रही है। क्या कर रही है, न्यू प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट कर रही है, ठीक जी सर। और यहाँ पे जो पैसा लगाया ना, इसकी कॉस्ट 50 है, और ये जो 30 पैसा लगाया है 30 लाख, ये आपका इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी शेयर है। तो इसके लिए बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होगी क्योंकि there is no borrowing cost. इसके लिए सर बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होगी क्योंकि there is no qualified asset, ठीक। As on 31st March 14, since the said project was not complete, the director of Take Limited resolved to capitalize the interest amounting on borrowing amounting to 4 lakh and it to add the cost of investment comment. नहीं सर, हम लोग इसे ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट में बोरोइंग कॉस्ट कभी भी नहीं आती, ठीक जी सर। हाँ, कोई ब्रोकरेज कमीशन वगैरह तो वो आ जाएगी एज पर एएस 13। इसका आंसर आप रीड कर लेना। आइए, हमने एक कॉन्सेप्ट को बीच में पेंडिंग रखा था, उसको डिस्कस करेंगे और उसके बाद एक दो कॉन्सेप्ट और हैं उनको भी डिस्कस करेंगे, ठीक जी सर। पहले मैं एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करके क्वेश्चन कराऊंगा, फिर कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे बच्चों। देखिए क्या होता है, एक कंपनी है, ठीक जी सर, वो एक असेट को 4 फेज में कंप्लीट करेगी, फेज 1, फेज 2, फेज 3 और फेज 4, 4 फेज में कंप्लीट करेगी, ठीक जी सर।
अब होता क्या है, जैसे ही फेज वन का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होगा, phase one ready to use है, मतलब हम इसे यूज कर सकते हैं without using phase two, phase three, phase four. कहता है अगर आपकी असेट पार्ट में कंप्लीट होती है और पार्ट कैपेबल है आपका यूज होने के लिए और वो दूसरे पार्ट पर डिपेंडेंट नहीं है, तो उस केस में जैसे वो पार्ट रेडी टू यूज होगा हम लोग क्या करेंगे, रेडी टू यूज होगा उसके रिलेशन में जो बोरोइंग कॉस्ट है उसका कैपिटलाइजेशन बंद कर देंगे, उसे पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे। ठीक जी सर, चले हाँ जी, देखिए ऐसा ही कुछ यहाँ पे लिखा हुआ। When an entity complete the construction of a qualified asset in part, जब एंटिटी क्या करती है, क्वालिफाइड एसेट का कंस्ट्रक्शन पार्ट में कंप्लीट करती है, and each part is capable of being used, her part capable है यूज होने के लिए, while construction continue on other part, जबकि अदर पार्ट पे कंस्ट्रक्शन कंटिन्यू रहेगा, the entity shall cease capitalizing borrowing cost on that part. Entity क्या करेगी, उस पार्ट के ऊपर जो पार्ट आपका रेडी हो गया उसके ऊपर कैपिटलाइजेशन ऑफ बोरोइंग कॉस्ट को सीज कर देगी, मतलब बंद कर देगी। ठीक जी सर, आइए प्यारा सा क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। और एक बात जो मैंने आपको बोली थी ना कि अगर एग्जाम में कंस्ट्रक्टेड असेट है तो हम उसे क्वालिफाई मान के चलेंगे इरिस्पेक्टिव कि टाइम पीरियड कितना लगा, एक्सेप्ट इन ए केस जहां पे substantial period of time question mention करते हैं और actual time period substantial period of time से कम लगता है। ठीक, यहाँ पे और क्लैरिटी आएगी आपको इस क्वेश्चन में। Hari's construction company is constructing a huge building project consisting of four phases. Hari's construction company है वो क्या कर रही है, एक ह्यूज बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन कर रही है जिसमें फोर फेज है। It is expected that the full building will be constructed over several year. ये उम्मीद की जा रही है कि जो पूरी बिल्डिंग है वो कंस्ट्रक्ट होगी बड़े सारे ईयर में, ठीक है। But phase one and phase two of the building will be started as soon as they are completed. लेकिन फेज टू और फेज वन जैसे ही कंप्लीट होंगे वो यूज हो जाएंगे, मतलब जैसे ही सर वो रेडी टू यूज होंगे उसके बाद हम उसकी उन, उनके रिलेशन बोरिंग कॉस्ट का क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन बंद कर देंगे। ठीक, following is the detail of the work done on different phase of the building during the current year. ठीक है जी, expenditure incurred, building purchase, total expenditure आ गया, total expenditure on all phases आ गया, loan taken at the rate fifteen percent at the beginning of the year two hundred आ गया। During mid of the current year phase one and phase two have become operational. अब यहाँ पे देखिए mid of the current year में सर फेज वन और फेज टू आपका ऑपरेशनल हो गए हैं। अब अगर during the mid of the year में phase one phase two complete हो गए तो उसके बाद सर क्या होगा, बोरिंग कॉस्ट का कैपिटलाइजेशन बंद हो जाएगा फेज वन और फेज टू से रिलेटेड। ठीक, अब यहाँ पे असेट सिक्स मंथ में अगर कंप्लीट होती है तो हम तभी उसे क्वालिफाई मान के चलेंगे एग्जाम पर्पज के लिए, क्योंकि एग्जाम पर्पज के लिए कंस्ट्रक्शन असेट है। ठीक, find out the total amount to be capitalised and to the expenses during the year. आइए लिखेंगे क्वेश्चन सिक्स।
देखिए यहाँ पे लिख देते हैं कैपिटलाइज्ड और यहाँ पे लिख देते हैं सर आपका charge into P and L. अगर फेस वन की बात करें तो फेस वन पे आपने कितना अमाउंट इनकर किया, थर्टी फोर। बोरोइंग कॉस्ट कितनी है आपके टोटल, टू हंड्रेड इंटू आपका फिफ्टीन परसेंट, सर थर्टी से अपनी क्या है टोटल बोरोइंग कॉस्ट है, ठीक है सर। टोटल जो हमने अमाउंट इनकर किया है in all phases during the year वो टू ट्वेंटी वन किया है, जिसमें से फेस वन पे हमने थर्टी फोर का अमाउंट इनकर किया है। तो thirty divide by two twenty one into आपका thirty four, four point six one five है, राउंड ऑफ कर लेते हैं फोर पॉइंट सिक्स टू। अब ये बोरोइंग कॉस्ट हमने पूरी पे की है ड्यूरिंग द ईयर, जिसमें से सिक्स मंथ के लिए सर हम लोग क्या करेंगे, कैपिटलाइज करते हैं, क्योंकि उस डेट पे असेट रेडी टू यूज हो जाएगी। उसके बाद की बोरोइंग कॉस्ट हम क्या करेंगे, पी एंड एल अकाउंट के अंदर लेके चले जाएंगे। सेकंड फेज में हमने जो अमाउंट इनकर्ड किया है sixty four two twenty one, eight point six eight seven है, हमने यहाँ पर राउंड ऑफ किया तो यहाँ पर राउंड ऑफ को इग्नोर कर देते हैं। आपका four point three four capitalise, four point three four आपका पी एंड एल अकाउंट में, ठीक जी सर। फेज थ्री और फेज फोर में जो भी अमाउंट है सर आपका पूरा पूरा कैपिटलाइज हो जाएगा। Thirty into fifty five two twenty one, thirty into fifty five divide by two twenty one, seven point four seven complete amount capitalise, क्योंकि असेट अभी रेडी टू यूज नहीं हुई है, कंप्लीट नहीं हुई, ठीक जी सर। तो थर्टी इंटू आपका sixty eight divide by two twenty one, nine point two three. एक बार राउंडिंग ऑफ चेक कर लेते हैं, जो भी डिफरेंस होगा इसमें एडजस्ट कर देंगे। ये अमाउंट आ गया आपका पूरा thirty nine point two three. आइए यहाँ पे अगर आप आंसर देखेंगे तो फेस वन फेस टू का हाफ अमाउंट सर आपका पी एंड एल में चला गया है सिक्स सिक्स फाइव, ये देखिए सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव, और ये कैपिटलाइज हो गया, बाकी आपका सिक्सटीन पॉइंट ये सेवन जीरो आ जाएगा, six nine six rounding off seven zero, ठीक, ये आपका कैपिटलाइज हो जाएगा। चलें बिल्कुल चलते हैं सर, आइए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ कॉन्सेप्ट बचे हुए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। पहले पेज पे सर अपने सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस हो चुके हैं, पेज नंबर सेकंड पे आएंगे। आइए बोरोइंग कॉस्ट में बेसिकली क्या क्या आएगा डिस्कस करते हैं। मैं एक कंपनी हूं, ठीक जी सर, मैंने ना टेन लाख का लोन लिया है, तो इस 10 लाख के ऊपर मैं क्या करूंगी, इंटरेस्ट पे करूंगी। तो जो इंटरेस्ट मैं पे करूंगी वो आपका बोरोइंग कॉस्ट में आ जाएगा, ठीक जी सर। ये जो मैंने 10 लाख का लोन लिया ना, ये 4 ईयर के लिए लिया है, और जब मैंने ये लोन लिया ना तो मैंने प्रोसेसिंग फी पे की है, डॉक्यूमेंटेशन फी पे की है, ठीक। मान लो, अ, मैंने ब्रोकरेज या कमीशन पे किया, इसे हम बोलते हैं एंसिलरी कॉस्ट। अगर लोन से रिलेटेड कोई एंसिलरी कॉस्ट है, मान लो अपनी जो कॉस्ट आई 30,000 आई, तो इसे हम क्या करेंगे, ओवर द पीरियड एमोटाइज कर देंगे। तो एमोटाइजेशन ऑफ आपका एंसिलरी कॉस्ट बोरोइंग कॉस्ट में आ जाएगा। मैं एक कंपनी मैंने क्या किया, 10 लाख के डिबेंचर इशू किए 950, मान लो डिस्काउंट पे इशू कर दिए, ठीक जी सर, और मैं रिडीम करूंगी 10 10 पे, तो जो 60,000 का डिफरेंस है आपका discount on issue of loan and redemption, premium redemption of loan, तो मैं इसे क्या करूंगा, ओवर द पीरियड एमोटाइज करूंगा, ठीक जी सर। देखिए क्या लिखता है, meaning of borrowing cost, it includes interest and commitment charges, ठीक है, एमोटाइजेशन ऑफ डिस्काउंट और प्रीमियम रिलेटिंग टू बोरोइंग, ठीक है, amortisation of ancillary cost incurred in connection with the arrangement of the borrowing, ठीक जी सर। अगर मान लो मैंने कोई असेट लीज पे लिया, फाइनेंस लीज पे, तो जो फाइनेंस चार्जेस है, finance charges in respect of the asset acquired under finance lease. Foreign exchange loss को हम क्या करते हैं, कैपिटलाइज करते हैं to the extent of local borrowing cost in excess of foreign borrowing cost, ठीक जी सर। मैं एक काम करता हूँ, इस कॉन्सेप्ट को अभी पेंडिंग रखता हूँ, इस कॉन्सेप्ट को मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा ए एस इलेवन में। अगर एक बार असेट रेडी टू यूज हो जाती है तो उसके बाद हम लोग बोरोइंग कॉस्ट को कैपिटलाइज नहीं करते, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। आइए अब हम क्या करेंगे सर, आगे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन अपने 7 तक हो गए थे या 6 तक? सर 6 तक हो गए थे। क्वेश्चन नंबर 7 निकालेंगे, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए क्या लिखता है, ABC Limited has started construction of an asset on 1 December 20। ABC ने क्या किया, एक असेट का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया 1 दिसंबर 20 को, which continue till 31 March 21 and is expected to go beyond 1 year. मतलब आपका ये क्वालिफाई असेट है। The entity has not taken any specific borrowing to finance the construction of the asset, but has incurred finance cost on its general borrowing during the construction period. Company ने कोई स्पेसिफिक बोरोइंग नहीं ली, लेकिन कंस्ट्रक्शन पीरियड के दौरान कंपनी क्या करेगी, जनरल बोरोइंग यूज करेगी, ठीक जी सर, और फाइनेंस कॉस्ट इनकर करेगी on general borrowing. The directly attributable to expenditure at the beginning of the month of this asset was 10 lakh in December 20 and 4 lakh in each of the month of the January to March. दिसंबर 20 में 10 लाख का खर्चा हुआ है इस असेट के ऊपर, और हर मंथ उसके बाद 4 लाख का खर्चा हुआ, ठीक। At the beginning of the year, year के स्टार्टिंग में the entity had taken inter corporate deposit of 20 lakh at 9% rate of interest. देखिए हमने जो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया वो 1 दिसंबर को स्टार्ट किया, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो आपने बोरोइंग ले रखी ना, पहले से आपकी जनरल बोरोइंग है, वो बिगिनिंग ऑफ द ईयर से है, फर्स्ट आपका अप्रैल 20 से है, थर्टी फर्स्ट मार्च आपका 21 है। At the beginning of the year, the entity had taken intercorporate deposit of 20 lakh at 9% rate of interest, ठीक है, and had an overdraft of 4 lakh. देखिए कंपनी के पास एक तो इंटरकॉर्पोरेट डिपॉजिट है 20 लाख के 9% के हिसाब से, तो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट है 20 लैक्स के 9% के हिसाब से, ठीक जी sir. At the beginning of the year, the entity had taken intercorporate deposit of 20 lakh at the rate 9% of interest and had an overdraft of 4 lakh. और उसके पास एक बैंक ओडी है, कितने का है? बिगनिंग ऑफ द ईयर में आपका 4 लाख का बैंक ओडी, ठीक जी सर। आगे देखिए क्वेश्चन क्या लिखता है, which increase to 8 lakh on first March 21। जो 4 लाख की ओडी थी ना उसको बढ़वा के कंपनी ने क्या किया, 8 लाख की करा ली, कब से? फर्स्ट मार्च 21 से। तो ये जो बैंक ओडी है 4 लाख की, ये फर्स्ट मार्च से आपका 8 लाख की होगी, ठीक जी sir. Which increase to 8 lakh on first March, ठीक है। Interest was paid on the overdraft at 10% until first January. यहाँ पे जो आपका इंटरेस्ट था ना फर्स्ट जनवरी तक, वो कितना था सर? 4 लाख पे आपका है रेट ऑफ इंटरेस्ट था 10% था ओडी पे, ठीक है जी। और उसके बाद लिख रहे हैं and then the rate was increase to 12%, उसके बाद 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट बन गया, ठीक जी sir. You are required to calculate the annual capitalisation rate. देखिए क्वेश्चन ने आपसे नहीं पूछा कि बोरोइंग कॉस्ट का अमाउंट कितना कैपिटलाइज होगा, उसने आपसे पूछा है अपनी एनुअल कैपिटलाइजेशन रेट बताना है for computation of borrowing cost in accordance with AS 16। अब यहाँ पे देखिए एनुअल कैपिटलाइजेशन रेट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। हम पहले एनुअल बोरोइंग कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे और उसका कंपैरिजन करेंगे weighted average of general borrowing. देखिए आईसीडी की बोरोइंग कॉस्ट कितने से आएगी पूरे साल की, 20 लाख इंटू 9% आपका 180 और 20 लाख आपका पूरे साल का आउटस्टैंडिंग अमाउंट आ गया। बैंक ओडी की अगर हम बात करें तो 4 लाख की बैंक ओडी है आपका 11 मंथ तक, लेकिन हम लोग पहले क्या करेंगे 9 मंथ को अलग से कंसिडर करेंगे। उसका रीजन क्या है, उसका रीजन ये है कि 9 मंथ के बाद आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज हो रहा है, तो 4 लाख नाइन अपॉन ट्वेल्व, 4 लाख 12% 2 मंथ, यहाँ पे 4 लाख टू अपॉन ट्वेल्व, आप चाहो तो यहाँ पे ना 4 लाख इंटू इलेवन अपॉन ट्वेल्व एक साथ कर सकते हैं, ठीक जी सर। इसके बाद बैंक ओडी आपकी 8 लाख की होगी इंटू 12% 1 मंथ 180, मैं टिक करा देता हूँ जी सर। 4 लाख इंटू आपका 10% इंटू 9 डिवाइड बाई 12 30,000, 4 lakh into 12% divide by 12 into 2 8,000, और 8 लाख पे 12% 1 मंथ का इंटरेस्ट आपका 8,000 आ गया। ये टोटल बोरोइंग कॉस्ट आ गई। वेटेड एवरेज ऑफ बोरोइंग आपका 20 लाख पूरे साल की आउटस्टैंडिंग है, 4 लाख 11 मंथ के लिए, 9 प्लस 2 और 8 लाख 1 मंथ के लिए, ये आप, आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट आ गया, उसका वेटेड एवरेज अमाउंट आ गया, ये आपका कैपिटलाइजेशन रेट आ गया, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम चलते हैं ए एस ट्वेल्व में। ए एस ट्वेल्व बात करता अकाउंटिंग फॉर गवर्नमेंट ग्रांट की। देखिए एज पर ए एस ट्वेल्व गवर्नमेंट का मतलब है central government, state government, national body including local authority and international body. Grant का मतलब है कोई भी ऐसी असिस्टेंस जो गवर्नमेंट के साइड से आई है जिसकी वैल्यू हम एसरटेन कर पाए, चाहे वो इन कैश है या इन काइंड है। अकाउंटिंग की अगर बात करें तो ग्रांट को सर हमने अलग-अलग क्लासिफाई किया है अकाउंटिंग पर्पज के लिए। पहले हम बात करते हैं अगर ग्रांट हमें मिलती है डेप्रिसिएबल असेट के लिए। देखिए बात सुनिए ध्यान से ना, ये मेरी बैलेंस शीट है, ठीक है सर। मैंने क्या किया, एक property plant and equipment purchase की 10 लाख की, गवर्नमेंट ने ना मेरे को इस पीपी के अगेंस्ट 4 लाख की ग्रांट दे दी, ठीक जी सर। अब ये जो 4 लाख की ग्रांट है इसका क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा? ए एस ट्वेल्व कहता है अगर आपको डेप्रिसिएबल असेट के लिए गवर्नमेंट ग्रांट मिली है तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप एडिटिव अप्रोच फॉलो कर सकते हैं, डिडक्टिव अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। अगर हम एडिटिव अप्रोच फॉलो करते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, इस 4 लाख को एज ए डेफर्ड इनकम दिखाएँगे और इसे एमोटाइज करेंगे इन द रेशो ऑफ आपका डेप्रिसिएशन, ठीक जी सर। मतलब पीपी पे हम लोग क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन लगाएँगे एज पर ए एस टेन और जो भी डेप्रिसिएशन का अमाउंट आएगा उसके रेशो में हम क्या करेंगे, डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट को एमोटाइज करेंगे, डेफर्ड इनकम को एमोटाइज करेंगे। एमोटाइज का मतलब क्या है कि हम उसे पीनल अकाउंट के अंदर लेके जाएँगे, ठीक जी सर। सेकंड अप्रोच है डिडक्टिव अप्रोच। डिडक्टिव अप्रोच ये कहती है कि आप क्या करेंगे, जैसे मान लो 10 लाख की आपने पीपी परचेज की, ठीक जी सर, इसके अगेंस्ट आपको ग्रांट मिली है 4 लाख की, तो आप क्या करेंगे, इसे नेट करके दिखाएँगे और डेप्रिसिएशन आप इस 6 लाख के ऊपर चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। कभी-कभी क्या होता है, जो डोनर होता है ना वो असेट को इन काइंड में दे देता है, उस केस में हम उसे क्या करेंगे, उसे हम नॉमिनल वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे with corresponding credit into capital reserve, ठीक जी सर। ये बात होगी अपनी अगर ग्रांट मिलती है डेप्रिसिएबल असेट के लिए। एक बात और, डेप्रिसिएशन को हम पीएनएल अकाउंट में चार्ज करेंगे, डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट का एमोर्टाइजेशन हम लोग क्या करेंगे, पी एंड एल में क्रेडिट कर देंगे, ठीक जी सर। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है और क्वेश्चन हमें ये नहीं बताता कि आपने एडिटिव अप्रोच फॉलो करनी, डिडक्टिव अप्रोच फॉलो करनी, हम लोग क्या करेंगे, दोनों अप्रोच के अकॉर्डिंग आंसर दे के आएंगे, ठीक जी सर। अगर ग्रांट मिलती है रिलेटेड टू रिवेन्यू, तो रिवेन्यू के लिए जो ग्रांट मिलती है वो दो टाइप की होती है, एक होती है कंसिडर्ड एज ए इनकम और एक होती है रिवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए। देखिए ग्रांट एज ए इनकम का मतलब है कि आपको इंसेंटिव मिला है। हमारा एक स्कूल है, स्कूल का रिजल्ट ना ऑल ओवर इंडिया बेस्ट आया, गवर्नमेंट ने क्या किया, हमें टेन लाख रुपीज की ग्रांट दे दी एज ए इंसेंटिव, तो हम इसे क्या करेंगे, पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट कर लेंगे, एज ए इनकम रिकॉर्ड कर लेंगे, ठीक जी सर। एक ग्रांट होती है रेवेन्यू नेचर की जिसमें हम रेवेन्यू खर्चे करते हैं। गवर्नमेंट ने हमें बोला आप एक काम कीजिए, अपने स्कूल में ना टूर्नामेंट कराइए एक ना, और ग्रांट भेज दी कि आप क्या करेंगे, इस पैसे से टूर्नामेंट कराएंगे, ठीक जी सर। तो इसे हम बोलते हैं ग्रांट फॉर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब अगर ग्रांट एज ए रिवेन्यू है तो इसे हम कैसे डिस्क्लोज करेंगे, कैसे प्रेजेंट करेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। कहता अगर आपको एज ए इनकम मिली है तो दो अल्टरनेटिव है, या तो आप क्या करेंगे अदर इनकम में दिखा देंगे या सेपरेट लाइन ऑफ आइटम के रूप में आप ग्रांट को एज ए इनकम दिखा देंगे, ठीक जी सर। अगर ग्रांट आपको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए मिली है तो आपके पास फिर दो अल्टरनेटिव है, एक या तो आप उसे एज ए इनकम दिखाएंगे या आप खर्चे में से रिड्यूस करके दिखा देंगे। और अगर आप एज ए इनकम दिखाएंगे तो दो अल्टरनेटिव है, एक या तो अदर इनकम के अंदर दिखा देंगे या separate line of item grant income के रूप में आप दिखा देंगे, ठीक जी सर। कभी कभी क्या होता है, गवर्नमेंट हमें ग्रांट देती है लॉस के रिइंबर्समेंट के लिए। मेरे को बड़े सारे लॉस हुए बिजनेस के अंदर, गवर्नमेंट ने क्या कहा कि इस लॉस को हम रिइंबर्स कर रहे हैं। अगर लॉस के रिइंबर्समेंट के लिए ग्रांट मिलती है उसे हम प्यार से bail out grant, special grant भी बोलते हैं। हम उस ग्रांट को पी एंड एल अकाउंट में लेके जाएंगे एज ए इनकम, लेकिन as a extra ordinary income. देखिए बात सुनिए ध्यान से ना, गवर्नमेंट ने मेरे को वन लाख रुपीस दिए कि आपको हम एज ए इंसेंटिव दे रहे हैं, आपने डायमंड का बेस्ट एक्सपोर्ट किया इंडिया में, हम आपको एज ए इंसेंटिव दे रहे हैं। तो वो ग्रांट मेरी एज ए इनकम है, उसे मैं क्या करूंगा पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट करूंगा, या तो अदर इनकम के रूप में या सेपरेट लाइन ऑफ आइटम आपका ग्रांट इनकम के रूप में, ठीक जी सर। मेरे को बिजनेस में लॉस हो गए, उस लॉस को रिइंबर्समेंट करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, मेरे को कुछ ग्रांट दी है, ठीक जी सर। तो वो जो इनकम है ना उसे हम एज ए एक्स्ट्रा इनकम दिखाएंगे, अलग से दिखाएंगे साहब, ठीक जी सर। मैं एक प्लांट लगाना चाहता हूं पंजाब के अंदर, गवर्नमेंट कहती है आप ये प्लांट ना उत्तराखंड में लगाइए, सेंट्रल गवर्नमेंट का फोन आ गया। मैंने गवर्नमेंट को एक्सप्लेन किया कि साहब देखिए अगर मैं उत्तराखंड में प्लांट लगाऊंगा तो मेरी कॉस्ट ज्यादा आएगी। गवर्नमेंट कहती है कोई बात नहीं, हम आपको पैसे देंगे एज ए ग्रांट के रूप में, ठीक जी सर। तो ऐसी ग्रांट को हम बोलते हैं प्रमोटर कंट्रीब्यूशन। अगर प्रमोटर कंट्रीब्यूशन के रूप में ग्रांट मिलती है तो हमें सर क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना, हम इसे कैपिटल रिजर्व में लेके जाएंगे, जिस पर्पज के लिए ग्रांट मिली उस पर्पज के लिए इसे यूज करेंगे, ठीक जी सर। और थर्ड, इस ग्रांट से हम कभी भी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते, ठीक। चलिए कभी कभी क्या होता है, गवर्नमेंट हमें ग्रांट देती है इन काइंड में, जैसे हमें असेट देती है, तो हम उस केस में क्या करेंगे, असेट को सर रिकॉर्ड करेंगे नॉमिनल वैल्यू पे with corresponding credit into capital reserve. ठीक जी सर। अगर ग्रांट हमें मिली है उसके साथ ना कंडीशन अटैच होती है, अगर हम कंडीशन फुलफिल नहीं कर पाते तो हमें ग्रांट का पैसा वापस करना पड़ेगा, उसे बोलते हैं रिफंड ऑफ गवर्नमेंट ग्रांट। ठीक जी सर। अब पैसा वापस करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा ये आपका लीगल प्रोसीडिंग है, लेकिन हाँ अगर आपने ग्रांट का पैसा वापस किया तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा, ए एस ट्वेल्व बताता है। ए एस ट्वेल्व बहुत सिंपल कहता है, बात सुनिए ध्यान से ना। ए एस ट्वेल्व ये कहता है कि जब आपने ग्रांट का रिफंड किया, क्या आपकी बुक्स में एज ए डेफर्ड इनकम था बैलेंस? हमने कहा हाँ जी। तो आप क्या करेंगे, डेफर्ड इनकम को डेबिट कर देंगे। हमने कहा साहब ग्रांट कौन सी नेचर की है, ए एस ट्वेल्व कहता है, बात सुनो ध्यान से ना, वो किस नेचर की उसे साइड में करो, ये बताओ आपके पास बैलेंस है उसका? हाँ जी बैलेंस है, कितने का है? हमने कहा जी थ्री लाख का है। पैसा वापस कितना दिया है? हमने कहा जी फोर लाख दिया है। तो डेफर्ड इनकम या डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट को आप क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे, कितने से, थ्री लाख से। पैसा कितना वापस दिया? हमने कहा जी फोर लाख। तो फोर लाख टू बैंक आ जाएगा और वन लाख का आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम आ जाएगी पी एंड एल अकाउंट के अंदर। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम किसके अंदर, पी एंड एल के अंदर। सर हमें जो ग्रांट मिली थी ना उसको हमने डेफर्ड इनकम के रूप में रिकॉर्ड नहीं किया था, तो कैसे रिकॉर्ड किया था सर? उससे हमने ना पी एंड एल अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया था। कोई बात नहीं, इसका मतलब आपके पास बैलेंस नहीं है, नहीं तो पूरा फोर लाख कहाँ चला जाएगा आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम के रूप में। सर हमें जो ग्रांट मिली थी ना हमने उसको कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट किया था क्योंकि वो प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली ग्रांट थी, तो कोई बात नहीं। फिर यहाँ पे बैलेंस किस नाम से आ रहा होगा, कैपिटल रिजर्व के नाम से, कैपिटल रिजर्व को डेबिट कर देंगे। सो बात की एक बात क्या है, जो भी ग्रांट आप वापस करोगे उसके अगेंस्ट जो भी बैलेंस आ रहा है वो किसी भी नाम से आ रहा है, आप उसे डेबिट करेंगे, डिफरेंस आप पी अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे एज ए एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम। ठीक जी सर। इसका एक एक्सेप्शन, एक्सेप्शन क्या है, अगर हमें ग्रांट मिलती है डेप्रिसिएबल असेट के लिए और हम डिडक्टिव अप्रोच फॉलो कर रहे हैं तो उसके हम क्या करेंगे, पीपी को डेबिट कर देंगे जो भी रिफंड का अमाउंट होगा। सर अगर मान लो हमें ग्रांट मिली है पीपी के लिए, डेप्रिसिएबल असेट के लिए, और हमने ना एडिटिव अप्रोच फॉलो कर रखी है, अगर आपने एडिटिव अप्रोच फॉलो कर रखी होगी तो आपके पास डेफर्ड इनकम आ रही होगी। हाँ सर बिल्कुल आ रही डेफर्ड इनकम, तो डेफर्ड इनकम को आप क्या करेंगे, डेबिट करेंगे और टू बैंक आ जाएगा, डिफरेंस आपका एज ए एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम आ जाएगा। ठीक जी सर। तो सो बात की एक बात क्या निकल के आती है, अगर हम ग्रांट का रिफंड करते हैं और वो ग्रांट हमें डेप्रिसिएबल असेट के लिए मिली थी और हमने डिडक्टिव अप्रोच फॉलो की थी तो पीपी को डेबिट कर देंगे। अदरवाइज हम क्या करेंगे, उसके अगेंस्ट बैलेंस चेक करेंगे, अगर बैलेंस तो उसे डेबिट करेंगे, डिफरेंस आपका पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम, और अगर कोई बैलेंस नहीं है तो हम क्या करेंगे, आपका पूरी ग्रांट का अमाउंट पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम। ठीक जी सर। चलिए जी, ये सारी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। आइए अब क्वेश्चन करते हैं। D limited purchase a machinery on first April sixteen for rupees one thirty lakh. D limited ने क्या किया, एक मशीन परचेज की फर्स्ट अप्रैल को वन थर्टी लाख की, ठीक है जी। यूजफुल लाइफ फोर ईयर है। Government grant received is forty lakh for the purchase of above machinery. Government से हमें फोर्टी लाख की ग्रांट मिली है इस मशीन के अगेंस्ट, ठीक जी सर। एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, जो डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट होती है उसे हम एज ए लाइबिलिटी दिखाते हैं और फर्दर क्लासीफाई करते हैं as a current liability and non current liability, ठीक जी sir. Salvage value at the end of the useful life is estimated sixty lakh, ठीक है। Darshan limited decide to treat the grant as deferred income. It means क्या कि हम इसे डेफर्ड इनकम ट्रीट करेंगे, असेट की कॉस्ट के साथ इसे एडजस्ट नहीं करेंगे। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, डेप्रीसिएशन का जो अमाउंट होगा उसकी रेशो में ग्रांट को एमोर्टाइज करते हैं, ठीक जी sir. You are required to calculate the amount of depreciation and grant to be recognized in P&L account for the year ending thirty first March 17, 18, 19 and 20, ठीक है। Darshan limited follow straight line method for charging depreciation, ठीक है जी सर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 130 की असेट की कॉस्ट है, उसके अगेंस्ट हमने क्या किया, grant as a deferred income record कर ली 60 से, 60 या 40, 40 से सर। आपका साल्वेज वैल्यू कितनी है, 60 है, तो डेप्रिसिएबल अमाउंट 70 आ गया, डिवाइड बाय 4, 17.5 डेप्रिसिएशन आ जाएगा। हर साल पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे। और क्योंकि डेप्रिसिएशन आपका इक्विवेलेंट आ रहा है यहाँ पे, तो हम लोग क्या करेंगे, इक्विवेलेंट बेस पे सर गवर्नमेंट ग्रांट को अमोर्टाइज कर लेंगे, 10 लाख से पीएनएल अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे, ठीक जी सर। ये देखिए, चलें, हाँ जी सर, आइए क्वेश्चन नंबर 2, बहुत बढ़िया question. Suraj limited provide you the following information. Suraj ने कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है। State how you will treat the above in the books of Suraj limited. आपने बताना है कि सूरज की बुक्स में मैंने कैसे ट्रीट करेंगे। It received a government grant at 40% toward the acquisition of machinery worth 25 crore. Suraj ने सर क्या किया, एक मशीन एक्वायर की है जिसकी कॉस्ट कितनी है, 25 करोड़ है, उसके अगेंस्ट 40% ग्रांट मिली है, तो ग्रांट का अमाउंट कितना आ गया, 10 करोड़। तो यहाँ पे क्वेश्चन ने नहीं बताया कि एडिटिव अप्रोच फॉलो की है, डिडक्टिव अप्रोच फॉलो की, तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों आंसर देके आएंगे। हम बताएंगे कि as per A S twelve there are two approaches if grant is received for depreciable asset. Under additive approach हम क्या करेंगे, असेट को दिखाएंगे कॉस्ट पे और ग्रांट को as a deferred income record करेंगे। फिर हम लोग बताएंगे कि जो 10 करोड़ है इसे as a deferred income record करेंगे और इसे एमोर्टाइज करेंगे in the ratio of depreciation, ठीक जी सर। सेकंड अल्टरनेटिव है डिडक्टिव अप्रोच। अगर एंटिटी डिडक्टिव अप्रोच फॉलो करती है तो उस केस में क्या होगा, असेट को 25 करोड़ पर रिकॉर्ड करेंगे, ग्रांट को असेट की कॉस्ट के अगेंस्ट एडजस्ट करेंगे और जो डेप्रिसिएशन है वो 15 करोड़ के ऊपर आ जाएगा, ठीक जी सर। चलिए, It received a capital subsidy of 150 lakh from government for setting up a plant costing 300 lakh in a notified backward region. यहाँ पे क्वेश्चन ने एक वर्ड लिखा है, अंडरलाइन करेंगे इसको, नोटिफाइड बैकवर्ड रीजन।
अब देखिए, गवर्नमेंट ने हमें पैसा दिया कितना, 150 लाख एज ए सब्सिडी के रूप में, और बोला है कि आप एक काम करें, प्लांट को सेटअप करें किसमें, नोटिफाइड बैकवर्ड रीजन में। इट मींस क्या, इट मींस ये है कि ये जो ग्रांट है ये एज ए प्रमोटर कंट्रीब्यूशन है, तो हम इसे क्या करेंगे, कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट कर देंगे और प्लांट को 300 लाख पे रिकॉर्ड कर लेंगे। ठीक जी सर। थर्ड पॉइंट बहुत ही बढ़िया पॉइंट है। It received rupees 50 lakh from government for setting up a project for supply of arsenic free water in a notified area. अब यहाँ पे बात समझिए, जो केस नंबर 2 है ना, यहाँ पे प्लांट का सेटअप है, तो ये आपकी प्रमोटर कंट्रीब्यूशन की ग्रांट थी। सर यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने ना आर्सेनिक फ्री वाटर का एक प्लांट लगाना है। अब यहाँ पे ना दो अप्रोच आ सकती है। एक, अगर ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है तो हम लोग क्या करेंगे sir, as a property plant and equipment करेंगे, जो ग्रांट मिलती है उसकी तरह ट्रीट करेंगे, ठीक। लेकिन क्योंकि यहाँ पे बैकवर्ड एरिया भी लिख दिया, नोटिफाइड एरिया लिखा है, बैकवर्ड एरिया नोटिफाइड एरिया लिखा है, अगर हमें एरिया प्रमोट करना है तो हम एज ए प्रमोटर कंडीशन पर गवर्नमेंट ग्रांट देती है तो उस केस में हम क्या करेंगे, फिर इसे कैपिटल रिजर्व में लेके जाएंगे। आप दोनों अल्टरनेटिव देके आए आंसर में, ठीक। मैं इसका आंसर रीड करा देता हूँ। देखिए, rupees 50 lakh received from government for setting up a project for supply of arsenic free water in a notified area should be credited to capital reserve. ठीक है जी, क्योंकि आपका जो प्रोजेक्ट सेटअप हुआ है वो आपका नोटिफाइड एरिया में हुआ है। Alternatively, if it is assumed that the project consists of capital asset only, then the amount of 50 lakh received from the government for setting up a project for supply of arsenic free water should either be deducted from the cost of the asset project concerned in the balance sheet or treated as deferred income which is recognized in the P&L on a systematic and rational basis over the useful life of the asset. ठीक, चले जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। Case number 4, it received rupees 5 lakh from the local authority, local authority भी गवर्नमेंट के अंदर आती है, for providing corona vaccine free of charge to its employee and their family. अब सर देखिए, जो 5 लाख की हमें ग्रांट मिली है, रिवेन्यू टाइप की ग्रांट मिली है, तो हम क्या करेंगे, इसे या तो एज ए इनकम दिखाएंगे, एज ए इनकम में अदर इनकम के अंदर, या separate line of item government grant income के रूप में आ जाएगी, ठीक जी सर। या हम क्या करेंगे, जो भी कोरोना वैक्सीन पे एक्सपेंडिचर इनकर्ड होगा उस एक्सपेंडिचर में से रिड्यूस करके दिखा देंगे, ठीक जी sir. Rupees 5 lakh received from the local authority for providing corona vaccine to the employee is a grant received in the nature of revenue grant, ठीक। Such grant are generally presented as a credit in the P&L account either separately or under a general heading other income. या तो हम उसे सेपरेट लाइन ऑफ आइटम के रूप में दिखा देंगे इनकम में, या अदर इनकम के रूप में, ठीक। Alternatively 5 lakh may be deducted in reporting the related expenses, employee benefit expenses, ठीक जी सर। चलिए केस नंबर फाइव बहुत ही बढ़िया केस है, सबसे इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में ना ये। It also received a performance award of 500 lakh from government with a condition of major innovation in the power plant. हमने ना पावर प्लांट में अच्छी परफॉर्मेंस की, इसकी वजह से गवर्नमेंट ने क्या किया, देखिए it also received a performance award, हमें परफॉर्मेंस अवार्ड मिला और गवर्नमेंट कहती है, कंडीशन लगा दी उन्होंने कि आपने मेजर इनोवेशन करना है तीन साल के अंदर, ठीक। Suraj limited incurred 90% of the amount toward capital expenditure and balance for revenue expenditure. Suraj ने क्या किया, 90% पैसा यूज किया कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए और 10% आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए। देखिए सूरज ने यहाँ पे ना ग्रांट का मिसयूज किया है, लेकिन अगर उसने मिसयूज किया तो उसे रिफंड करना पड़ेगा और रिफंड का ट्रीटमेंट सर हम जब रिफंड कर देंगे तब ट्रीटमेंट करेंगे, ठीक जी सर। तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट उसने पूछा तो हम लोग क्या कहेंगे, हम ये बोलेंगे कि जो 500 लाख है आपको major innovation in the plant के लिए ये पैसा मिला है, तो डेप्रिसिएबल असेट के अगेंस्ट ये पैसा मिला तो आप क्या करेंगे, या तो कॉस्ट ऑफ प्लांट में से रिड्यूस करेंगे या उसे as a deferred income record करेंगे और फिर उसे एमोर्टाइज कर देंगे in the ratio of depreciation. देखिए क्या लिखता है, rupees 500 lakh will be deducted from the renovation cost of the power plant और will be treated as deferred income irrespective of the expenditure done by the entity out of it as it was specifically received for the purpose of major renovation of power plant. However, it may be later on decided by the government whether the grant will have to be refunded or not due to non-compliance of the condition attached to the grant. ठीक जी सर, ये गवर्नमेंट फिर डिसाइड करेगी कि पैसा वापस जाना है नहीं जाना। देखिए however it may be later on decided by the government, ठीक, और अगर पैसा वापस आएगा तो फिर हम अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट करेंगे जैसे रिफंड का ट्रीटमेंट करते हैं। क्वेश्चन थर्ड बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। Santosh limited has received a grant of 8 crore from the government for setting of a factory in the backward area. अगर बैकवर्ड एरिया में हमें फैक्ट्री सेटअप के लिए ग्रांट मिली तो कौन सी ग्रांट होगी, प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली। हम क्या करेंगे, तीन बातें बोलेंगे। एक, इसे कैपिटलिज्म में लेके जाएंगे। सेकंड, इसे डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते। थर्ड, जिस पर्पज के लिए ग्रांट मिली उस पर्पज के लिए इसे यूज करेंगे, ठीक। Out of this grant the company distributed rupees 2 crore as dividend. ये जो ग्रांट मिली है कंपनी ने क्या किया, इसमें से डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। सर वो इसमें डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकती, ठीक जी sir. Also Santosh limited received land free of cost from the state government, but it has not recorded it at all in the books as no money has been spent. Santosh limited को फ्री ऑफ कॉस्ट लैंड मिली है स्टेट गवर्नमेंट से, लेकिन उसने इसे रिकॉर्ड नहीं किया क्योंकि उसने बोला कि कोई मनी तो स्पेंड नहीं हुई। देखिए अगर असेट इन काइंड मिलती तो हम उसे क्या करेंगे, नॉमिनल वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे with corresponding credit into capital reserve, ठीक। In the light of the AS 12 examine whether the treatment of both the grant is correct. नहीं सर, दोनों ग्रांट का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या है, इनकरेक्ट है। ये देखिए, as per AS 12 when government grant is received for a specific purpose it should be utilized for the same, so the grant received for setting up a factory is not available for distribution of dividend, ठीक। In the second case, even if the company has not spent money for the acquisition of land, land should be recorded in the books of account at nominal value, ठीक जी सर। आगे लिख लेंगे line with corresponding credit into capital reserve.
क्वेश्चन फोर बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, देखिए क्या लिखता है। Y Limited received a specific grant of 300 lakh for acquiring the plant of 1500 lakh during 13-14 having useful life of 10 year. Sir देखिए वाई लिमिटेड ने क्या किया, 13-14 में ना एक प्लांट एक्वायर किया, कितने अमाउंट से, 1500 लाख से, having useful life of 10 year, useful life 10 year है और इसके अगेंस्ट ग्रांट मिली 300 लाख की, ठीक। The grant received was credited to deferred income in the balance sheet, तो इसे as a deferred income record कर लिया। During 16-17, due to non-compliance of the condition laid down for the grant of 300 lakh, the company had to refund the grant to the government, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो 10 ईयर यूजफुल लाइफ है, हम 10 ईयर के हिसाब से क्या करें, डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे तो आपका 150, 150, 150, 3 साल हो गए, 13 14, 14 15, 15 16, ठीक। 16 17 में हमने ग्रांट को रिफंड कर दिया, तो ये कैरिंग अमाउंट 1050 से आ रहा होगा और आपका 10 ईयर के हिसाब से इसे इक्विवेलेंट डेप्रिशिएट करें एसेट को, तो इक्विवेलेंट हम लोग क्या करेंगे, गवर्नमेंट ग्रांट को एमोटाइज करेंगे, ठीक। तो इसका जो बैलेंस आ रहा होगा 210 आ रहा होगा। हालाँकि क्वेश्चन आगे लिख भी दी ये बात ना। Balance in the deferred income on that date was 210 lakh and written down value of the plant was 1050 lakh. अगर क्वेश्चन की बात ना भी लिखता तो भी हम इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। What should be the treatment of the refund of the grant and the effect on the cost of the fixed asset. देखिए यहाँ पे उसने पहले पूछा रिफंड का क्या ट्रीटमेंट होगा, हम डेफर्ड इनकम को डेबिट कर देंगे, ठीक है, टू बैंक आपका 300 से आ जाएगा, 90 से सर आपका पीएनएल अकाउंट में एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम आ जाएगी, ठीक जी सर। आगे पूछता है and the effect of the cost of the fixed asset, cost of fixed asset पे कोई इंपैक्ट नहीं आएगा इसका। And amount of depreciation to be charge during 16-17 the statement of P and L, depreciation का अमाउंट आपका सेम आ जाएगा 150 के हिसाब से, ठीक जी सर। आगे लिखता है what should be the treatment of the refund if the grant was deducted from the cost of the plant. ये एक अलग क्वेश्चन है, पहले, पहले वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं आपको एक बार रेफर करा देता हूँ। ये देखिए 90 आप क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे और आपका कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड पे कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, डेप्रिसिएशन आपका सेम आ जाएगा, ठीक। Depreciation charge will be same charge in the early area, that is आपका 150 लैक्स और charge into P and L account for the year 16-17 as extraordinary item, as extraordinary item इसे क्या करेंगे, चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। चलिए what should be treatment of the refund if the grant was deducted from the cost of the plant. देखिए अगर हमने कॉस्ट ऑफ द प्लांट में से रिड्यूस किया होता, आगे लिखता है assume depreciation charge on asset as S L M, अगर हमने इसे असेट में से रिड्यूस किया होता, रिडक्टिव अप्रोच फॉलो की होती, तो अपने पास जो अमाउंट आ रहा होता कैरिंग अमाउंट 1200 आ रहा होता, पहले साल का डेप्रिसिएशन, सेकंड ईयर का डेप्रिसिएशन, थर्ड ईयर का डेप्रिसिएशन।
एट फोर्टी अपना कैरिंग अमाउंट आ रहा होता, ठीक जी सर। अच्छा, गवर्नमेंट ग्रांट का अमाउंट जीरो आ रहा होता। अब रिफंड में हम क्या करेंगे, पीपी को बढ़ा देंगे, तो एक तो पीपी की कॉस्ट बढ़ जाएगी थ्री हंड्रेड से, और जो डेप्रिसिएशन है सर अब आपका सेवन ईयर रिमेनिंग है, eight forty plus three hundred divide by seven, one six two point eight five depreciation आ जाएगा, ठीक जी सर। इंस्टीट्यूट ने पता है इसका आंसर कैसे दे रखा है, उन्होंने ना ये वन ट्वेंटी कंटिन्यू रखा है, कैसे, ट्वेल्व हंड्रेड डिवाइड बाई टेन, हम कह रहे हैं eight forty divide by seven, बात वही आ गई जी सर। और थ्री हंड्रेड को उन्होंने क्या किया, सेवन से डिवाइड कर दिया। अब स्टूडेंट को ना बड़ी कंफ्यूजन होती है कि सर इसे सेवन से डिवाइड किया, इसे टेन से, ऐसा क्यों? दोस्त पता क्या है, इसको उन्होंने ना शुरू से कैलकुलेट किया है। आप eight forty plus three hundred divide by seven भी कर सकते हैं, ठीक जी सर। चलिए, उन्होंने ये बताया कि ये आपका जो डेप्रिसिएशन था पहले वाला उतना रहेगा, इसे डेप्रिसिएशन का अमाउंट आपका बढ़ जाएगा, ये देखिए। चलें जी sir, question five, Ram limited purchase machinery for eighty lakh. Ram ने क्या किया, मशीन परचेज की एटी लाख की, useful life four year and residual value rupees eight lakh. Useful life four year है और रेजिडुअल वैल्यू इसकी एट लाख है। Government grant received rupees thirty two lakh, इसके अगेंस्ट थर्टी टू लाख की गवर्नमेंट ग्रांट मिली है। So the general entry to the be pass at the time of refund of grant, जब ग्रांट का रिफंड हुआ तो उस टाइम आपने एंट्री पास करनी, and the value of the fix asset in the third year, मतलब थर्ड ईयर में आपका रिफंड हुआ है, थर्ड ईयर में फिक्स एसेट की वैल्यू बतानी है, and the amount of depreciation for the remaining two year, और रिमेनिंग टू ईयर का अपने डेप्रिसिएशन बताना if the grant is credited to fix asset, मतलब डिडक्टिव अप्रोच अगर आपने पहले फॉलो की है तो। पहला जो क्वेश्चन है डिडक्टिव अप्रोच के हिसाब से, the grant is credited to deferred income, अगर आपने एज डेफर्ड इनकम रिकॉर्ड की है तो आपका सेकंड क्वेश्चन है। तो हम पहले डिडक्टिव अप्रोच के हिसाब से कंप्लीट क्वेश्चन सोल्व करेंगे। देखिए एट्टी लाख की आपने असेट परचेज की, ठीक जी सर, ग्रांट मिली थर्टी टू लाख की, eighty minus thirty two, forty eight का रिमेनिंग कैरिंग अमाउंट आ गया, ठीक। स्क्रैप वैल्यू कितने से है, एट लाख से, यूजफुल लाइफ आपकी फोर ईयर है, टेन ईयर पर एनम के हिसाब से डेप्रिसिएशन आ जाएगा, तो forty eight minus ten minus ten, twenty eight आपका कैरिंग अमाउंट आ गया at the end of second year, मतलब first of the third year, ठीक जी सर। अब यहाँ पे जब हमने ग्रांट को रिफंड किया तो हम क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे, सिक्सटी का अमाउंट आ गया, बिल्कुल ठीक है सर। एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू कितनी है सर, एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू है आपका एट से, तो डेप्रीसिएशन जो आएगा आपका ट्वेंटी सिक्स पर एनम आ जाएगा रिमेनिंग टू ईयर के लिए। ये देखिए फिक्सेड टू बैंक डेप्रिसिएशन 26, ठीक जी सर, और पहले डेप्रिसिएशन आपका 10 के हिसाब से आ रहा होगा। अगर एडिटिव अप्रोच फॉलो की है तो उस केस में क्या होगा, 80 और ग्रांट का अमाउंट आएगा आपका 32, एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू 8, 72 डिवाइड बाई 4, 18 के हिसाब से 18 18 18 18, 4 ईयर डेप्रिसिएशन आएगा, तो 8 माइनस 8, तो 16 से आपका डेफर्ड इनकम आ रही होगी, deferred income oblique deferred government grant, और जो कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा पीपी का वो कितने से आ रहा होगा, 18 18 80 माइनस आपका 36 44 से। अब जब हम ग्रांट को वापस करेंगे, हम एंट्री क्या पास करेंगे, डेफर्ड इनकम 16 से टू बैंक 32 से, 16 आपका पीएनएल अकाउंट में आएगा एज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम, इसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, इसका डेप्रिसिएशन सर आपका कंटिन्यू 18 के हिसाब से ही रहेगा, ठीक जी sir. Deferred grant P and L extra ordinary item, ये लिख देंगे ब्रैकेट में, 18 का डेप्रिसिएशन, बाद में भी आपका डेप्रिसिएशन 18 का ही रहेगा। चलें जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम चलते हैं ए एस टू पे। ए एस टू बात करता है वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री की। देखिए ए एस टू ये कहता है इन्वेंट्री को आप इनिशियली रिकॉर्ड करेंगे कॉस्ट प्राइस पे। जैसे मैं ये बात बोलता हूँ ना, स्टूडेंट कहते हैं सर कैसी बातें कर रहे हैं, इन्वेंट्री का वैल्यूएशन होता है कॉस्ट और एनआरवी which is lower. मैं आपको बता दूं वो सब्सिक्वेंटली वैल्यूएशन होता है। इनिशियली सर जितनी भी इन्वेंट्री है हम उसे क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस पर रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है जी सर। सब्सिक्वेंटली कैसे मेजर करेंगे, सब्सिक्वेंटली मेजरमेंट के लिए सर हम इन्वेंट्री के दो पार्ट, इन्वेंट्री को दो पार्ट में क्लासीफाई कर देंगे, एक फिनिश गुड्स एंड डब्ल्यूआईपी और एक आपका रॉ मटेरियल। आइए पहले बात करते हैं फिनिश गुड्स एंड डब्ल्यूआईपी की। कहता है फिनिश गुड्स और डब्ल्यूआईपी का हम वैल्यूएशन कैसे करेंगे सब्सिक्वेंटली, मतलब बैलेंसिंग डेट पे, रिपोर्टिंग डेट पे हम वैल्यूएशन करेंगे कॉस्ट और NRV whichever is lower on item by item basis. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जैसे मान लो मेरे पास दो आइटम है, एक ए है एक बी है, कॉस्ट प्राइस एनआरवी। अब इसकी कॉस्ट प्राइस मान लो 100 है, एनआरवी 102 है। बी की कॉस्ट प्राइस सर आपका 200 है, एनआरवी 190 है। अगर हम इसको टोटल करके वैल्यू करेंगे ना तो वैल्यूएशन आपका 292 आएगा। और अगर हम आइटम वाइज वैल्यूएशन करेंगे तो 100 और 190, 290 वैल्यूएशन आएगा। सर हम ऐसे वैल्यूएशन करेंगे क्योंकि इसके अंदर अगर आप टोटल करके देखेंगे ना तो यहाँ पे 2 का गेन है और हम गेन रिकॉर्ड करते नहीं, यहाँ पे 10 का लॉस है, तो ये जो 2 का गेन है ये 10 के लॉस के अगेंस्ट एडजस्ट हो जाएगा, ठीक, जो कि अलाउड नहीं है। तो सब्सिक्वेंटली डब्ल्यूआईपी और फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन कैसे करेंगे, लोअर ऑफ कॉस्ट और NRV on item by item basis. Item by item basis sir यहाँ पे इंडिविजुअल हो सकती है या आपका ग्रुप में हो सकती है। जैसे मेरे पास ना बड़ी सारी चेयर है, बड़ी सारी टेबल है, तो मैं वैल्यूएशन टेबल और चेयर के हिसाब से कर सकता हूँ या इंडिविजुअल, अ, चेयर और इंडिविजुअल टेबल के हिसाब से कर सकता हूँ, ठीक जी सर।
अब क्वेश्चन उठता है कि कॉस्ट प्राइस हम कैसे कैलकुलेट करें। कहता है कॉस्ट प्राइस में तो आपका परचेज प्राइस आ जाएगा, ठीक, कॉस्ट ऑफ परचेज। अब कॉस्ट ऑफ परचेज कैसे कैलकुलेट करेंगे, कहता है परचेज प्राइस आएगा, अगर कोई नॉन रिफंडेबल टैक्स है वो आ जाएगा, अगर रिफंडेबल टैक्स है तो वो आपका कॉस्ट का पार्ट नहीं माना जाएगा। आपने ट्रांसपोर्ट कॉस्ट अगर पे की है वो आ जाएगी, हैंडलिंग कॉस्ट आ जाएगी, लोडिंग अनलोडिंग कॉस्ट आ जाएगी, अदर डायरेक्ट कॉस्ट आ जाएगी to bring the inventory to its present location and condition, ठीक जी सर। अगर कोई रिबेट मिली है, डिस्काउंट मिला तो हम उसे क्या करेंगे, रिड्यूस कर देंगे, ठीक जी सर। कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन आ जाएगा। कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन में बेसिकली क्या आएगा, आपका लेबर कॉस्ट आएगी, ओवरहेड कॉस्ट आएगी। लेबर कॉस्ट हम लोग क्या करेंगे, जो एक्चुअल लेबर कॉस्ट है उसको कंसिडर कर लेंगे। ओवरहेड में एक आपका वेरिएबल ओवरहेड है, एक आपका फिक्स ओवरहेड है। वेरिएबल ओवरहेड में हम क्या करेंगे, जो एक्चुअल वेरिएबल ओवरहेड है उसे कंसिडर कर लेंगे, और फिक्स ओवरहेड में हम बेसिकली क्या करेंगे, रिकवरी रेट कैलकुलेट करेंगे। रिकवरी रेट कैसे कैलकुलेट होगा, फिक्स ओवरहेड डिवाइड बाई आपका एक्चुअल प्रोडक्शन और normal production whichever is higher, ठीक जी सर। जैसे मान लो क्या होता है, हमने फिक्स ओवरहेड इनकर्ड किए टोटल वन लाख के, हमने यूनिट प्रोड्यूस किए फाइव थाउजेंड, लेकिन जो नॉर्मल यूनिट प्रोड्यूस होती है वो एट थाउजेंड होती है। अब अगर मैं फाइव थाउजेंड यूनिट में इस टोटल कॉस्ट को एलोकेट कर दूंगा, एक तो मैं उतना प्राइस चार्ज नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं मार्केट में कंपीट नहीं कर पाऊंगा। सेकंड, अगर इन्वेंट्री मेरे पास बच गई तो इन्वेंट्री की वैल्यू बढ़ के आ जाएगी, इसलिए हम क्या करेंगे, पहले रिकवरी रेट कैलकुलेट करेंगे एट थाउजेंड के हिसाब से। वन लाख डिवाइड बाई आपका एट थाउजेंड, रिकवरी रेट आ गया अपना ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक जी सर। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव के हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, हम कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री का पार्ट मान के चलेंगे और बाकी जो अमाउंट है आपका दैट इज थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, उस अमाउंट को हम क्या करेंगे, पी एंड एल अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे, ठीक जी सर। चलिए, कभी कभी क्या होता है, जो हम लोग प्रोडक्शन करते हैं ना, उसमें आपका ज्वाइंट प्रोडक्ट आ जाते हैं। कहता है अगर ज्वाइंट प्रोडक्ट है तो हम क्या करेंगे, टोटल कॉस्ट को ज्वाइंट प्रोडक्ट में एलोकेट कर देंगे। बेस्ट एलोकेशन क्या रहेगा, अगर मैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ से बात करूं तो सेल प्राइस आपका, सेल वैल्यू आपका क्या रहेगा, बेस्ट एलोकेशन बेस रहेगा, ठीक जी सर। अगर कोई बाई प्रोडक्ट है या कोई स्क्रैप है तो हम लोग क्या करेंगे, बाई प्रोडक्ट की नेट रियलाइजेबल वैल्यू, और अगर कोई स्क्रैप है तो सेल ऑफ स्क्रैप को क्या करेंगे सर, माइनस कर देंगे, ठीक। और जो कॉस्ट आएगी उसे क्या करेंगे, ज्वाइंट प्रोडक्ट में एलोकेट कर देंगे। जब भी हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री कैलकुलेट करेंगे तो कुछ कॉस्ट को कंसीडर नहीं करेंगे, एबनॉर्मल लॉस को हम कंसीडर नहीं करेंगे, स्टोरेज कॉस्ट को हम कंसीडर नहीं करेंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जैसे मान लो एक प्रोडक्ट बनना है और वो तीन प्रोसेस से होकर गुजरेगा, process one, process two, process three. Process one उसका कंप्लीट हो गया, प्रोसेस टू में जाने से पहले उसे हमें स्टोर करना पड़ेगा, तो अगर ऐसी स्टोरेज कॉस्ट है तो उसे हम कंसीडर कर लेंगे, ठीक जी सर। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड आपका नहीं आएगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट आपकी नहीं आएगी। एक ना एबनॉर्मल लॉस का कॉन्सेप्ट मैं आपके साथ स्पेशल डिस्कस करना चाह रहा हूँ। एबनॉर्मल लॉस को हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट का पार्ट नहीं मानेंगे और इसे कहाँ चार्ज कर लेंगे, पी एंड एल अकाउंट में। कैसे, एट कॉस्ट प्राइस पे। बात सुनिए ध्यान से ना। जैसे मान लो हम क्या करते हैं, घी में डील करते हैं, हमने ना वन लाख का घी परचेज किया हंड्रेड के जी, अब 2% सर लीकेज होती है तो हम क्या करेंगे, 1 लाख की टोटल कॉस्ट को 980 के हिसाब से एलोकेट कर देंगे। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि जो नॉर्मल लॉस है ना वो बाकी जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है उसमें एलोकेट हो गया है, ठीक जी सर। तो 1 लाख डिवाइड बाय 98, कॉस्ट पर यूनिट अपनी आ गई 1020.408 पर केजी कॉस्ट आ गई घी की, ठीक जी सर। लेकिन हमें रियल में ना 95 केजी घी मिला है, तो 3 केजी घी का क्या है अपना एबनॉर्मल लॉस हो गया। तो हम लोग पता क्या करेंगे, जो 3 केजी घी है आपका 3061, इसे पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे। एक बात का ध्यान रखेंगे, इन्वेंट्री का वैल्यूएशन होता है लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, लेकिन जो एबनॉर्मल लॉस है उसे हम क्या करते हैं, कॉस्ट पे ही पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करते हैं, ठीक जी सर। एनआरवी कैसे कैलकुलेट करेंगे, कहता है expected selling price minus expected आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर, ठीक जी सर, फिनिश गुड्स के केस में ना। अब एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, बड़े आराम से मेरी बात सुनेंगे। ये अपना करंट अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट अप्रैल 24 को स्टार्ट होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च 25 को ईयर एंड होता है, ठीक जी सर। अब मेरे पास यहाँ पे मान लो मैं कैलकुलेटर भेजता हूँ, ये कैलकुलेटर बच गया है, तो इसके वैल्यूएशन की बात हो रही है। अब ये कैलकुलेटर थर्टी फर्स्ट मार्च को कितने का बिका है वो सेलिंग प्राइस में कभी भी कंसिडर नहीं करूंगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है एनआरवी, नेट रियलाइजेबल वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, expected selling price minus expected selling expenses. तो एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कहता है बैलेंस शीट डेट थर्टी फर्स्ट मार्च 25 है, आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कब अप्रूव कर रहे हैं, हमने कहा जी थर्टी फर्स्ट जुलाई को अप्रूव कर रहे हैं। कहता है थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट जुलाई के बीच में अगर ये इन्वेंट्री बिक जाती है, मतलब बैलेंस शीट डेट से लेके और आपका अप्रूवल डेट से पहले अगर इन्वेंट्री बिक जाती है तो जो इसका सेलिंग प्राइस होगा वही आपका एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस बन जाएगा। अगर ये आइटम नहीं बिकती, सिमिलर आइटम बिकती उसका सेलिंग प्राइस कंसिडर कर लेंगे। अगर सिमिलर आइटम भी नहीं बिकती तो मैनेजमेंट क्या करेगा, एस्टिमेट लगाएगा, ठीक जी सर। तो एस्टिमेट सेलिंग प्राइस में से हम क्या करेंगे, एस्टिमेट सेलिंग एक्सपेंडिचर माइनस कर देंगे, तो एनआरवी आ जाएगा फिनिश गुड्स का, ठीक जी सर। मैंने ये पेंसिल बना के बेचता हूँ और अभी ईयर एंड पे ना ये पेंसिल इतनी बन गई है, अभी इसके ऊपर ये वाला कैप वाला पार्ट नहीं लगा, ठीक जी सर। अब जो ये पेंसिल है इस स्टेज पे है, अब ये कंप्लीट नहीं हुई, तो मैं इसका वैल्यूएशन कैसे करूंगा। ए एस टू ये कहता है कि अगर ये इसी कंडीशन में बिक सकती है तो जो इसका सेलिंग प्राइस है माइनस एक्सपेक्टेड सेलिंग एक्सपेंसेस, और अगर ये इस कंडीशन में नहीं बिक सकती तो हम लोग फिर क्या करेंगे, फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस माइनस आपका एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस माइनस आएगा सर आपका estimate cost of completion. Sir एक बार दोबारा बता दोगे? हाँ जी बिल्कुल बता दूंगा। डब्ल्यू आई पी के केस में हम एनआरवी कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर डब्ल्यू आई पी इस कंडीशन पे कि वो इंडिपेंडेंट बिक सकता है तो जितने का वो बिकेगा expected selling price minus expected selling expenses. लेकिन अगर वो जिस स्टेज पे उस स्टेज पे वो नहीं बिक पाएगा तो हम लोग उस केस में क्या करेंगे, फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस कंसीडर करेंगे minus selling expenditure expected minus sir क्या होगा, एक्सपेक्टेड कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन, ठीक जी सर। चलिए रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कैसे करेंगे? कहता है रॉ मटेरियल के वैल्यूएशन से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन चेक करना पड़ेगा। What it means, it means ये है, देखिए एग्जांपल से एक्सप्लेन करता हूँ। मान लो सर हम लोग क्या करते हैं, प्लास्टिक की चेयर बना के बेचते हैं, ठीक जी सर। प्लास्टिक पर केजी का रेट मान लो एक मिनट के लिए हंड्रेड है, एक मिनट के लिए मान लो, ठीक जी सर। ये कॉस्ट प्राइस है, ये है आपका रॉ मटेरियल और चेयर है आपके लिए फिनिश गुड्स, ठीक जी सर। एक बार मैं फिनिश गुड्स के वैल्यूएशन में दोबारा चलता हूँ। फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन कैसे करते हैं? लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी। कॉस्ट का कंपैरिजन एनआरवी के साथ क्यों? क्योंकि फिनिश गुड्स का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, हमें उसको बेचना है, इसलिए हम उसका कंपैरिजन एनआरवी के साथ करेंगे। लेकिन जो रॉ मटेरियल है उसको ऑब्जेक्टिव अल्टीमेट बेचना नहीं है, बल्कि उसे कंज्यूम करके न्यू रॉ मटेरियल परचेज करना है। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, हम इसे बेचेंगे तो नहीं, यहाँ पे जो कंपैरिजन होगा एनआरवी के साथ नहीं होगा, बल्कि रिप्लेसमेंट कॉस्ट के साथ होगा। किसके साथ होगा? रिप्लेसमेंट कॉस्ट के साथ। अब वो कंपैरिजन कैसे होगा, देखिए सबसे पहले कहता है आप ये बताइए फिनिश गुड्स का जो सेलिंग प्राइस है, क्या फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस के कंपैरिजन में उसके बराबर या उससे ज्यादा? हमने कहा हाँ जी, उससे के बराबर या उससे ज्यादा। इट मींस, इट मींस ये है कि जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट है उसकी रिकवरी हो रही है, तो हम लोग क्या करेंगे, रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन करेंगे एट कॉस्ट प्राइस। देखिए valuation of raw material at cost price if finish goods selling price is equal to और more than finish goods cost price, ठीक जी सर। अगर मान लो फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस कम है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट उसकी रिकवरी नहीं हो पाएगी, तो हम रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कैसे करेंगे, कॉस्ट प्राइस और replacement cost whichever is lower, ठीक जी सर। एट कॉस्ट प्राइस और replacement price whichever is lower in other cases, ठीक जी सर। ये कुछ कॉन्सेप्ट बच के इनको थोड़ा रुक के डिस्कस करते हैं। आइए कुछ क्वेश्चन कवर करते हैं पहले ना। Question number one, Mister Mehul give the following information relating to item forming part of inventory as on thirty first March seventeen. Mister Mehul ने कुछ इंफॉर्मेशन दी है आपका इन्वेंट्री के रिगार्ड में थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन को, ठीक। His factory produce product X using raw material A. उसकी जो फैक्ट्री है ना वो प्रोडक्ट एक्स बनाती है और उसके लिए रॉ मटेरियल ए यूज करती है, ठीक है जी। Six hundred unit of raw material A purchase at one twenty, replacement cost आपका जो है नाइन्टी है, ठीक है। तो सिक्स हंड्रेड यूनिट का हम वैल्यूएशन कैसे करेंगे, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन का वेट करना पड़ेगा, ठीक जी सर। क्योंकि फिनिश गुड्स का अगर सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस के बराबर या उससे ज्यादा है तो रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कॉस्ट प्राइस पे होगा। फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस अगर फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से कम है तो रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन आपका कॉस्ट और replacement cost whichever is lower के हिसाब से होगा, ठीक जी सर।
देखिए क्या लिखता है, 500 unit of the partly finished goods in the process of producing X and cost incurred till date आपका 260 है। These unit can be finished next year by incurring additional cost of 60 per unit. तो हमें फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस चाहिएगा, ठीक जी सर। तो आपका डब्ल्यू आई पी कितनी यूनिट है सर? 500 यूनिट। आगे देखिए क्या लिखता है, 1500 unit of finished product X and total cost incurred 320 per unit. आपके पास जो फिनिश गुड्स है वो कितनी यूनिट है? 1500 यूनिट है। टोटल कॉस्ट इनकर्ड 320 है। Expected selling price of product X आपका 300 पर यूनिट है। अब यहाँ पे देखिए उसने एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस दिया है, अगर एक्सपेक्टेड सेलिंग एक्सपेंडिचर होगा तो वो माइनस करेंगे। चेक करते हैं, determine how each item of inventory will valued at 31 March 17, also calculate the value of the total inventory as on 31 March 17। अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर नहीं दे रखा, तो एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस ही एक्सपेक्टेड आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर नहीं दे रखा, तो एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस आपका एनआरवी बन जाएगा, ठीक जी सर। तो यहाँ पे जो वैल्यूएशन करेंगे 320 और 300, which are is lower 300, 450। Finish goods का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से कम है, तो यहाँ पे वैल्यूएशन होगा कॉस्ट और replacement cost whichever is lower, that is आपका 90, 54,000। डब्ल्यू आई पी की बात करें तो कॉस्ट कितनी है? 260 है और एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस 300 माइनस सिक्सटी टू फोर्टी आ गया, ठीक। तो 240 के हिसाब से एनआरवी है 240 इंटू आपका 500, 1,20,000, 6,24,000। चलें जी सर, क्वेश्चन 2 मेरे को बहुत ही प्यारा क्वेश्चन लगता है और स्टूडेंट की ना बहुत क्वेरी आती है इसमें ना, उन स्टूडेंट की जिन्होंने मेरे से क्लासें नहीं ले रखी। इस क्वेश्चन को भेजते हैं, कहते हैं सर इसमें ना हमें ये चीज़ समझ में नहीं आ रही, ये वाली चीज़ समझ में नहीं आ रही। दोस्त मैं एक काम करता हूँ, क्वेश्चन 2 को कराने से पहले ना एक बेसिक सा एग्जाम्पल आपके साथ डिस्कस करता हूँ, उसके बाद आपको इसमें अच्छे से क्लैरिटी आ जाएगी। देखिए क्या होता है, एक कंपनी है, उसने क्या किया, वैल्यूएशन किया of inventory at cost price, कितने से मान लेते हो 1 लाख, और जो उसके पास इन्वेंट्री है ना उसमें दो आइटमें हैं, एक आइटम ए है और एक आइटम बी है, इट इंक्लूड्स लिखा है, ठीक। अगर मैं ए की बात करूं तो इसकी कॉस्ट प्राइस सर 5000 है और एनआरवी सर आपका 5200 है। बी की मैं बात करूं तो कॉस्ट प्राइस सर आपका 4000 है, एनआरवी सर आपका 3700 है। इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कीजिए, निकालिए एक बार खुद से आंसर ना, टेक 30 सेकंड और एक बार आंसर निकालिए खुद से ना, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री कीजिए।
आपने आंसर निकाल लिया? जी सर। आइए अब मैं आंसर निकालता हूं। देखिए इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कैसे होना चाहिए सर? कॉस्ट और एनआरवी which is lower, लेकिन हमने वैल्यूएशन कैसे कर रखा है एंटिटी ने सर? एट कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट कितनी आ गई? 1 लाख। अब इसमें दो आइटम इंक्लूड है, इसका मतलब क्या है कि इनका वैल्यूएशन इसमें आ चुका है। अच्छा, और कितनी वैल्यू पे आ चुका है? कॉस्ट पे। कैसे पता है सर आपको? लिखा तो क्लियर कॉस्ट प्राइस, तो मतलब ये वैल्यू कंसीडर हो चुकी है। हमें वैल्यू कौन सी कंसीडर करनी है सर? लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी। यहां पे अगर आप प्रोडक्ट ए की बात करें तो 5000 और 5200 वैल्यूएशन किस पर होता है? 5000 पे। वैल्यूएशन ऑलरेडी किस पर हो रखा है? 5000 पे, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं करनी। अगर बी की बात करें तो कॉस्ट प्राइस कितने से? 4000 से। वैल्यूएशन किस पे होना था सर? लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी 3700 पे। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो वैल्यूएशन किस पे होना था? 3700 पे, ठीक जी सर। लेकिन वैल्यू हमने कौन सी इंक्लूड कर रखी है सर? 4000 इंक्लूड कर रखी है, तो 300 से सर हमने वैल्यू ज़्यादा कंसिडर कर रखी है, तो हम लोग क्या करेंगे 300 यहाँ से माइनस कर देंगे, 99,700 वैल्यूएशन आ जाएगा, ठीक जी सर। अब इस क्वेश्चन को पढ़िए आप ना, अब इसमें दिक्कत नहीं आएगी आपको बिल्कुल भी ना। मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये कॉस्ट प्राइस दे रखी है, इसमें ये चीज़ें कंसिडर कर ली। कंसिडर क्या होनी चाहिए थी? कॉस्ट और एनआरवी से लोअर 5000 कंसिडर होना था, 5000 ही कंसिडर कर रखा, 3700 कंसिडर होना था, कंसिडर 4000 कर रखा, 300 से क्या करेंगे माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। पढ़िए question number 2। The closing stock of finish goods at cost of a company, देखिए क्लियर लिखा उसने, at cost of a company amounting to 450। The following item were included at cost in the total. जो इस 450 में है ना, इसमें ये तीन आइटमें हैं और कॉस्ट में इंक्लूडेड है। 100 कोट है which had cost 2200 each, ठीक है, and normally sold for 4000 each, ठीक है जी। Owing to a defect in manufacture they were all sold after the balance sheet date at 50% of the, their normal selling price. अभी तक वो 4000 के बिक रहे थे, अब वो 2000 के बिकेंगे। तो वैल्यूएशन कैसे होना चाहिए था? कॉस्ट 2200, आपका एनआरवी 2000, which are is lower, 2000 पे वैल्यूएशन होना चाहिए था। हमने वैल्यूएशन कैसे कर रखा? कॉस्ट पे 2200 पे, तो 200 पे हमने वैल्यूएशन ज़्यादा कर रखा है, तो 200 इंटू 100 20,000 हम लोग क्या करेंगे सर? माइनस कर देंगे, ठीक जी sir. 200 skirt which had cost 50 each, ठीक है जी। These two were found to be defective. Remedial work in April cost 2 per skirt and selling expenses of the batch total 200, they were sold for 55 each. देखिए कॉस्ट कितनी है? 50 से, सेलिंग प्राइस कितना है? 55। अभी कंप्लीट करने में कॉस्ट कितनी इंक्लूड होगी? 2, तो 53, और 200 स्कर्ट है, टोटल आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर 200 का होगा, तो पर स्कर्ट सर आपकी 1 की कॉस्ट आएगी सेलिंग एक्सपेंडिचर, ठीक जी सर। तो 52 वैल्यूएशन कितने पे आएगा? एनआरवी 52 पे, कॉस्ट 50, 50 पे वैल्यूएशन आएगा, और वैल्यूएशन ऑलरेडी किस पे? 50 पे, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, ठीक जी सर।
Shirt which had cost 50,000, their net realisable value at balance sheet date was 55,000। तो वैल्यूएशन कैसे करेंगे? कॉस्ट और एनआरवी is lower. 50,000 पे ऑलरेडी वैल्यू किस पे कर रखा? 50,000 पे, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। यहाँ पे स्टूडेंट पता है क्या गलती करते हैं? Commission at 10% on the sale is payable to agent. कहते हैं सर 55,000 माइनस 10% करो ना दोस्त, ऑलरेडी 10% माइनस है। सर आपको कैसे पता? क्लियर लिखा है नेट रियलाइजेबल वैल्यू। अच्छा, तो नेट रियलाइजेबल वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी? Expected selling price minus expected selling expenses, ठीक सेलिंग जी सर, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं होगी सर आपकी स्कर्ट और शर्ट की ना। ये आपका वैल्यूएशन आ गया इन्वेंट्री का। क्वेश्चन थर्ड बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, देखिए क्या लिखता है। A limited purchased 1 lakh metric ton for 100 each metric ton of raw material. A ने क्या किया, 1 लाख मैट्रिक टन परचेज किया 100 के हिसाब से raw material and introduce in its production process to get 85,000 metric ton as output, और आउटपुट 85,000 का उसे मिला है। नॉर्मल वेस्टेज 5% है, आउटपुट कितने का मिलना चाहिए था? 95,000 का। In the process company incurred the following expenses. Process में कंपनी ने खर्चे किए, डायरेक्ट लेबर है 10 लाख की, ठीक है जी। देखिए मटेरियल कॉस्ट 1 करोड़ से, डायरेक्ट लेबर आ गई, ठीक है। डायरेक्ट वेरिएबल ओवरहेड आपके सर 1 लाख से आ गई, डायरेक्ट फिक्स ओवरहेड। अब इंटरेस्ट सर इसमें 40625 है। देखिए हम प्राइमा फेसी ना एग्जाम पर्पस के लिए इन्वेंट्री को क्वालिफाई नहीं मानते जब तक क्वेश्चन स्पेसिफाई नहीं करता, ठीक जी सर। तो जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो कैपिटलाइज नहीं होगी, तो 1 लाख माइनस आपका 40625, 59375, ये टोटल कॉस्ट आ गई। नॉर्मल आउटपुट से हम इसे क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो 1 करोड़ 11 लाख 59,375 डिवाइड बाई आपका 95,000, तो कॉस्ट पर यूनिट आ गई कितने से, 117.47 से। और एनआरवी क्वेश्चन कितनी दे रखी देखिए आगे लिखता है, of the above 80,000 metric ton was sold during the year, remaining 5,000 metric ton were remain in the closing stock, ठीक है। Due to fall in the demand the market the selling price for the finish goods sir कितने से आपका 105 से। तो वैल्यूएशन कैसे करेंगे, 105 और 117.47 which is lower 105 के हिसाब से, तो 5000 इंटू 105, 525 से आपका एनआरवी आ गई इन्वेंट्री, ठीक जी सर। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो उसने वैल्यू क्लोजिंग स्टॉक मांगा है, आगे लिखेंगे also calculate amount of abnormal loss, ठीक जी सर। एबनॉर्मल लॉस कितनी यूनिट का हुआ, 10,000 का मैट्रिक टन का, और कॉस्ट के हिसाब से हम उसे क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज करेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ेंगे, calculate the value of raw material and closing stock based on the following information. आपने क्या करना, रॉ मटेरियल की वैल्यू कैलकुलेट करनी और क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कैलकुलेट करनी, मतलब रॉ मटेरियल और फिनिश गुड्स की इस इंफॉर्मेशन के बेस पे।
रॉ मटेरियल का नाम एक्स है और क्लोजिंग बैलेंस 500 यूनिट है, rupees per unit, cost price including excise duty 200, ठीक। Excise duty seven credit is receivable on excise duty paid, it means क्या है कि हमें इसका क्रेडिट मिल जाएगा, तो जो नेट कॉस्ट अपनी 90 आ जाएगी। फ्रेट इनवर्ड आपका 10 से, अनलोडिंग चार्जेस आपका, सॉरी फ्रेट इनवर्ड 20 से, अनलोडिंग चार्जेस आपका 10 से, रिप्लेसमेंट कॉस्ट आपका 150 से, तो कॉस्ट यहाँ पे आपका 220 आ गई। Finish goods Y closing balance 1200 unit है, मटेरियल कंज्यूम 220 है, डायरेक्ट लेबर 60 है, डायरेक्ट ओवरहेड आपके 40 है, तो 220 तो ये आपका मटेरियल कॉस्ट आ गई, लेबर आ गया, डायरेक्ट ओवरहेड आ गई। Total fix overhead for the year 2 lakh और नॉर्मल कैपेसिटी 20,000 यूनिट, तो 10 पर यूनिट आ गया, तो कॉस्ट आ गई फिनिश गुड्स की 220 आपका रॉ मटेरियल कॉस्ट है, प्लस 60 प्लस 40 प्लस 10, 330, ठीक जी sir. Calculate the value of the closing stock when net realisable value of the finish goods कितने से 400 से, तो कॉस्ट और एनआरवी is lower 330 into 1200 unit 396। ये फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन आ गया। रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कैसे करेंगे, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा है, तो रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन होगा आपका at cost price, that is 220, 500 into 220, 1,10,000, 5,06,000। चलें जी सर। नेट रियलाइजेबल वैल्यू अगर फिनिश गुड्स की 300 है तो एनआरवी कम है तो 360 फिनिश गुड्स। रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कॉस्ट और replacement cost which is lower 150, 500 into 150, 75,000, 4,35,000। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 5 पढ़ेंगे। Welwear limited WWL is a textile manufacturing company and engaged in the production of polyester and nylon. While manufacturing the main product, a byproduct fiber F is also produced. Details of the cost of the production are as under. यहाँ पे दो आपके मेन प्रोडक्ट हो गए P और N, और एक आपका बाई प्रोडक्ट हो गया F। तो हम लोग क्या करेंगे, टोटल कॉस्ट में से ना जो नेट रियलाइजेबल वैल्यू आएगी आपका बाई प्रोडक्ट F की, हम उसे रिड्यूस कर देंगे और जो टोटल कॉस्ट है उसे सेल वैल्यू में एलोकेट कर देंगे। ठीक जी sir. Purchase of raw material for manufacturing process आपका 300 यूनिट की कॉस्ट दे दी, परचेज प्राइस, वेजेस पेड आ गया, फिक्स ओवरहेड आ गया, वेरिएबल ओवरहेड आ गया। ठीक जी सर। तो टोटल कॉस्ट कितने से आ गई, 350 प्लस आपका 160 प्लस 120 प्लस 60,000, 690।
आउटपुट आ गया आपका पी एन और एफ, क्लोजिंग इन्वेंट्री आ गई पी और एन की, ठीक जी sir. Average market price of P and N 160, तो पी 100 एन 60, तो 12,500 इंटू आपका 100, तो टोटल सेलिंग प्राइस 1250 और ये आपका 6 लाख। इस रेशो में हम क्या करेंगे, जो भी टोटल कॉस्ट आएगी उसे एलोकेट कर देंगे, ठीक जी sir. By product fibre is sold at 40 per unit, okay. There is a profit of 8,000 on sale of by product. हमें तो सर नेट रियलाइजेबल वैल्यू चाहिए। After incurring separate processing expenses of 10,000 and packing charges of 9,000, 5,000 was realised from the sale of scrap. तो 5,000 तो सेल ऑफ स्क्रैप माइनस हो जाएगी। अगर बाई प्रोडक्ट की नेट रियलाइजेबल वैल्यू कैलकुलेट करते कितनी आएगी, 3200 इंटू आपका 40 माइनस 10,000 माइनस 9,000, 1,09,000, ठीक जी सर। तो जो टोटल कॉस्ट आ गई अपनी जॉइंट प्रोडक्ट की 690 माइनस 5,000 माइनस 1,09,000, 576 टोटल कॉस्ट आ गई। यहाँ पे अगर आप देखें तो 576 कॉस्ट आ गई। इसे हम क्या करेंगे, सेल वैल्यू के हिसाब से एलोकेट कर लेंगे इस रेशो में 1250 और 6 लाख में। ये देखिए ये आपका टोटल कॉस्ट आ गया एलोकेट होके, आउटपुट से डिवाइड करके क्या आ जाएगा आपका कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी, जैसे 389189 डिवाइड बाई आपका 12,500, ठीक जी सर। यहाँ पे अगर आप देखें तो क्लोजिंग इन्वेंट्री यूनिट में दे रखी है, तो आपका वैल्यू ऑफ क्लोजिंग इन्वेंट्री आ जाएगा यूनिट मल्टीप्लाई बाई आपका कॉस्ट पर यूनिट। चलिए अब एक काम करते हैं, जो कॉन्सेप्ट बचे हुए उसे रिवाइज करते हैं, फिर बाकी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखिए क्या होता है, इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कैसे होता है, लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी भी, ठीक जी सर। अब कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे सर, हम कॉस्ट में एक्चुअल कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे आपका कॉस्ट ऑफ परचेज के हिसाब से, कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन और आपका अदर डायरेक्ट कॉस्ट। अब ये अदर डायरेक्ट कॉस्ट कौन सी है, कहता है कोई भी ऐसी कॉस्ट जो आप इनकर करते हैं to bring the inventory to its present location and condition. Example के तौर पे जैसे मान लो मैं एक मशीन बनाता हूँ और मैं ना कस्टमर को बोलता हूँ कि ये जो मशीन है ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, लेकिन मैं इसे कस्टमाइज कर दूंगा एज पर योर रिक्वायरमेंट। तो उस केस में कस्टमर के रिक्वायरमेंट के बेस पे अगर मैं उसे कस्टमाइज करता हूँ तो जो एडिशनल मेरी कॉस्ट आएगी वो भी कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री का पार्ट बन जाएगी। Other cost incurred in bringing the inventory to its present location and condition, for example the cost of designing product for specific customer in the cost of inventory. AS2 ये कहता है कि आप इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करेंगे लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, ठीक जी सर। अब कॉस्ट में आप एक्चुअल कॉस्ट कंसीडर कर सकते हैं या आप अदर टेक्निक यूज कर सकते हैं, जैसे आपका स्टैंडर्ड कॉस्ट हो गया। स्टैंडर्ड कॉस्ट बेसिकली क्या प्री डिटरमाइंड प्राइस होता है, ठीक, जहाँ पे वेरिएशन कम आते हैं आप वहाँ पे स्टैंडर्ड कॉस्ट फॉलो कर सकते हैं। रिटेल प्राइस मेथड यूज कर सकते हैं। रिटेल प्राइस मेथड जनरली कहाँ पे यूज होता है, जहाँ पे ना आपका बड़ी सारी इन्वेंट्री होती है, अगर मैं इसको एग्जांपल के तौर पे बताऊं तो जैसे हार्डवेयर का बिजनेस है, अब उसमें बड़ी सारी आइटमें सिमिलर, अ, मार्जिन पे काम करती है, जैसे नट बोल्ट हो गया, आपके बड़े सारे बैरिंग हो गए, ठीक। तो ए एस टू ये कहता है कि आप वहां पे क्या कर सकते हैं, रिटेल प्राइस मेथड लगा सकते हैं, जहां पे इन्वेंट्री लार्ज होती है और वोलेटाइल इन नेचर होती है। रिटेल प्राइस मेथड में हम लोग कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे, आपका retail price minus gross margin. ये कुछ और पॉइंट है। देखिए, कोई भी ऐसी स्टोर आइटम, जैसे आपका स्टैंड बाई इक्विपमेंट हो गया, आपका सर्विसिंग इक्विपमेंट हो गया, आपके स्पेयर पार्ट हो गए, ठीक, जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की डेफिनेशन क्वालिफाई करते हैं उसे हम पीपी कंसीडर करेंगे, अदरवाइज वो क्या मानी जाएगी, इन्वेंट्री मानी जाएगी। I mean to say stand by equipment के केस में, स्पेयर पार्ट के केस में और आपका सर्विसिंग इक्विपमेंट के केस में हम लोग क्या करेंगे, पहले उनके ऊपर पीपी की डेफिनेशन लगा के देखेंगे। अगर वो पीपी की डेफिनेशन क्वालिफाई करते तो आपका as per A S ten PP record होगा, अदरवाइज क्या होगा, इन्वेंट्री। बोरोइंग कॉस्ट का treatment as per the requirement of A S sixteen होगा। नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। क्या पैकिंग मटेरियल आपका कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री का पार्ट है? देखिए, पैकिंग मटेरियल बेसिकली दो टाइप के होते हैं। एक होता है प्राइमरी पैकिंग मटेरियल जो कि असेंशियल होता है। अब हम अगर कोल्ड ड्रिंक बेचते हैं तो कोल्ड ड्रिंक को स्टोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, उसके लिए बोतल चाहिए। तो वो जो बोतल है वो प्राइमरी पैकिंग मटेरियल है, वो आपकी कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री का पार्ट बन जाएगा। एक होता है सेकेंडरी पैकिंग मटेरियल, जिसे हम क्या करते हैं, गुड्स को फॉरवर्ड करने के लिए यूज करते हैं। अब कोल्ड ड्रिंक की टेन बोतल की हमने पैकिंग कर दी एक जगह, तो वो आपकी सेकेंडरी पैकिंग मटेरियल है, उसे हम as a inventory cost consider नहीं करते हैं, क्योंकि वो ट्रांसपोर्टिंग एंड फॉरवर्डिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसे यूज करते हैं। तो वो आपका डायरेक्ट कॉस्ट नहीं है इन्वेंट्री के रिगार्ड में, ठीक जी सर। आई बचे हुए क्वेश्चन करते हैं। ओपनिंग स्टॉक में फिनिश गुड्स अपना वन थाउजेंड के जी, ठीक है जी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के जी उसकी कॉस्ट है। रॉ मटेरियल इलेवन हंड्रेड के जी है और उसकी कॉस्ट इलेवन थाउजेंड है, तो टेन के हिसाब से कॉस्ट आ गई। परचेज हमने टेन थाउजेंड यूनिट की है, उसकी कॉस्ट वन लाख है, तो टेन के हिसाब से कॉस्ट आ गई। तो जो मटेरियल कंज्यूम्ड आएगा आपका टेन के हिसाब से ही आ जाएगा, ठीक जी सर। लेबर सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड आ गया। ओवरहेड आपके फिक्स्ड है seventy five thousand, sale ten thousand unit two eighty है। क्लोजिंग स्टॉक में रॉ मटेरियल नाइन हंड्रेड है, तो eleven thousand one hundred minus nine hundred, जो आपका रॉ मटेरियल कंज्यूम हुआ वो टेन थाउजेंड टू हंड्रेड हुआ, टेन के हिसाब से one lakh two thousand cost आ गई, ठीक जी सर। फिनिश गुड्स आपका twelve hundred. The expected production for the year was fifteen thousand K G of the finish product. आपका रिकवरी रेट आ जाएगा फिक्स प्रोडक्शन ओवरहेड के केस में फाइव, और एक्चुअल प्रोडक्शन कितने से हुआ है sir, opening stock plus production equal to sale plus closing stock. Sale है आपका टेन थाउजेंड से और फिनिश गुड्स है आपका क्लोजिंग 1200 से माइनस आपका 1000, तो 10,200 का क्या आ गया आपका यूनिट प्रोड्यूस हो गया आगे, ठीक, जो आपने एक्चुअल प्रोडक्शन किया इस बार ना। आगे लिखता है question, due to fall in market demand the sale price for the finish goods आपका 20 पर केजी है और रिप्लेसमेंट कॉस्ट रॉ मटेरियल 9.5 केजी है। You are required to calculate the closing stock. आपका रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड आ जाएगा 1,02,000 से, डायरेक्ट लेबर 76,500 से, फिक्स ओवरहेड 51,000 से, टोटल कॉस्ट आ गई, डिवाइड बाई टोटल प्रोडक्शन आपका ये हमने कैलकुलेट कर लिया 229,500 डिवाइड बाई 10,200, 22.5 कॉस्ट आ गई। एनआरवी 20 है तो वैल्यूएशन 20 के हिसाब से हो जाएगा, 20 इंटू आपका फिनिश गुड्स 1200 है, 24,000। रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कैसे होगा? रॉ मटेरियल की कॉस्ट 10 है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट आपकी 9.5 है, फिनिश गुड्स की सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से कम है, तो रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन होगा कॉस्ट और आपका replacement cost which is lower 9.5 के हिसाब से। ये आपका इन्वेंट्री कॉस्ट आ गई, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं, मतलब इन्वेंट्री का वैल्यूएशन आ गया, कॉस्ट और replacement cost which is lower आपका रॉ मटेरियल के केस में, और फिनिश गुड्स के केस में आपका कॉस्ट और एनआरवी विच इज लोअर, ठीक, क्योंकि फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस के कंपैरिजन में कम है, तो रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन होगा लोअर ऑफ कॉस्ट और रिप्लेसमेंट कॉस्ट। क्वेश्चन 7 बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक बात मैं आपको बता देता हूँ, जब आप कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री कैलकुलेट करेंगे ना तो उसमें जो डायरेक्ट एक्सपेंडिचर है आप उसे एक्रूअल बेस के हिसाब से कंसिडर करेंगे, ठीक। XYZ Limited is engaged in the business of manufacturing and supply of lubricants. XYZ Limited engaged है in the business of manufacturing and supply of lubricants, मतलब लुब्रिकेंट्स का मैन्युफैक्चर करती है और उसको सप्लाई करती है। For manufacturing of lubricants company generally required two type of raw material. उसके लिए कंपनी क्या करती है, टू टाइप का रॉ मटेरियल परचेज करती है। कौन कौन सा? एक बेस ऑयल, एक एडिटिव, ठीक है। For base oil procurement the company cost structure per litre is as follows. जो बेस ऑयल प्रोक्योर करती है वो कंपनी का कॉस्ट स्ट्रक्चर ऐसे है, मटेरियल कॉस्ट आपका 100 के हिसाब से, कस्टम ड्यूटी आपका 5% ऑन मटेरियल कॉस्ट 5 आ गया, ठीक जी sir. Storage tank rent 2 per litre है, ठीक है जी। Custom house agent charges 1 per litre है, ठीक है। Inward freight transportation cost for transporting transferring the goods from store tank to plant, ठीक है, डायरेक्ट कॉस्ट होगी 3 per litre. Costing manager informed you the following fact, we have purchase 100 litre of base oil from one of the our group company situated in Singapore. तो 100 इंटू आपका 100 10,000 मटेरियल कॉस्ट आ गई। स्टोरेज टैंक रेंट से पहले आपका कस्टम ड्यूटी 5% आ गया जी सर।
स्टोरेज टैंक रेंट आपका 200 आ गया जी sir. Custom house agent charges आपका 1 के हिसाब से आ गया जी सर। आगे लिखता है base oil material is duly arrived at port and goods have been duly unloaded in the storage tank. Storage tank में अभी गुड्स पड़े हुए हैं, ठीक है। तो कस्टम हाउस एजेंट चार्जेस वगैरह सब लग चुके हैं, एक बार देखते हैं। Due to COVID nineteen lockdown base oil is still lying in the storage tank. अभी स्टोरेज टैंक में गुड्स पड़े हुए हैं, इसका मतलब क्या है कि इनवर्ट फ्रेट अभी हमने पे नहीं की, बाकी सर सारी कॉस्ट पे कर दी है, तो इनवर्ट फ्रेट इसके अंदर अभी नहीं आएगी, ठीक जी सर। क्योंकि हम लोग जो कॉस्ट ऑफ इन्वेंटरी में खर्चे कंसिडर करते हैं वो एक्रूअल बेस के हिसाब से कंसिडर करते हैं, और फ्रेट हम कब एक्रू होगी, जब उसे स्टोरेज टैंक से, ये देखिए इनवर्ट फ्रेट है आपका transport cost for transferring the goods from store tank to आपका प्लांट, ठीक। और यहाँ पर उसने बोल दिया कि अभी वो स्टोरेज टैंक के अंदर ही गुड्स पड़े हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 8 बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, एक्सीलेंट क्वेश्चन है। Sun Limited has fabricated special equipment. Sun Limited क्या करती है, फैब्रिकेटेड करती है स्पेशल इक्विपमेंट का solar power panel during 14-15 as per the drawing and design supplied by the customer. Sir इसका मतलब क्या है, देखिए हम ना सोलर पावर पैनल बनाते हैं, लेकिन जो भी डिजाइन होगा, जो भी ड्राइंग्स होगी, वो कस्टमर के बेस पे होगी। इट मीन्स क्या है इसमें, इट मीन्स ये कि वो आपका कस्टमाइज बेस्ड गुड्स है, जैसा कस्टमर चाहता हम ऐसा गुड्स बना के उसको देंगे, ठीक जी सर। अब ऐसे गुड्स में पता क्या प्रॉब्लम होती है, ऐसे गुड्स ना जनरली मार्केट में मार्केटेबल नहीं होते। मतलब सर, मतलब देखिए मैं एक एसी बना के बेचता हूँ, अब एसी मैंने स्टैंडर्ड बना रखा है, मेरा एसी बिक रहा है, लेकिन एक कस्टमर कहता है कि एसी में ये नहीं ये होना चाहिए, ये नहीं ये होना चाहिए। अब अगर मैं उसके हिसाब से वो एसी बनाऊंगा वो तो परचेज कर लेगा, मान लो उसने परचेज नहीं किया तो मार्केट में बेचने में से प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक। इस बात को माइंड में रखते हुए क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन को ना। However due to a liquidity crunch, एक लिक्विडिटी क्रंच आया किसको, कस्टमर को। The customer has requested the company for postponement in delivery schedule. अब कस्टमर को लिक्विडिटी क्रंच आया, उसने हमसे रिक्वेस्ट की कंपनी से कि जो डिलीवरी वगैरह शेड्यूल हो रखी है उसको पोस्टपोन कर दो, and requested the company to withhold the delivery of the finished goods product and discontinue the production of balance item. और जो बैलेंस आइटम को उसने ऑर्डर दे रखा उसका प्रोडक्शन वो कह रहा है अब आपने नहीं करना। इट मीन्स इट मीन्स ये कि जो गुड्स हम बना चुके वो कह रहा है अपने पास होल्ड कर रखो अभी, और जो आगे आपने शेड्यूल वगैरह दे रखा था बनाने का कस्टमर ने उसको आपने नहीं करना, उसका डिसकंटिन्यू कर दो प्रोडक्शन, ठीक। As a result of the above, the detail of the customer balance and the goods held by the company as work in progress and finished goods as on 16, 31st March 16 are as follows. WIP 85 lakh से है, solar power panel finish product अपने पास 55 लाख से है और डेटर अपने पास 65 लाख के हैं। The petition for winding up against the customer has been filed during 15-16 by Sun Limited. हमने क्या किया सर, पिटीशन डाल दी कस्टमर के अगेंस्ट, ठीक।
Comment with explanation on provision to be made of 205 lakh included in debtor finished goods and WIP in the financial statement. अगर आप इनका टोटल देखेंगे तो 205 आ रहा है। यहाँ पे हम इसका जो आंसर देंगे सबसे पहले बताएंगे इन्वेंट्री की डेफिनेशन, ठीक जी सर। फिर हम बताएंगे कि जो पावर, अ, सोलर पावर पैनल है ये अपने लिए इन्वेंट्री है, इसका वैल्यूएशन करेंगे कॉस्ट और एनआरवी is lower, ठीक जी सर। अगर इन्वेंट्री की बात करें तो यहाँ पे इन दोनों का टोटल कॉस्ट आ जाएगी कितने से, 85 प्लस 55 140 से। एनआरवी कितनी मान के चले, हम यहाँ पे अजम्पशन लिखेंगे कि we assume जो एनआरवी कॉस्ट के कंपैरिजन में ज़्यादा है, इसलिए हम लोग इसका जो वैल्यूएशन करेंगे इस पे कर देंगे आपका 140 कॉस्ट पे कर देंगे, ठीक। अब जो मैं बोलने जा रहा हूँ बड़े ध्यान से मेरी बात सुनना, क्योंकि ये कस्टमाइज बेस्ड प्रोडक्ट है, हो सकता है ये मार्केट में बिके ही ना और कस्टमर को लिक्विडिटी प्रॉब्लम आ रही है, कस्टमर इसे परचेज करेगा नहीं। अब जब मार्केट में बिकेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, डिस्पोज करना पड़ेगा। तो उस केस में सर इसकी एनआरवी जीरो हो जाएगी और इन्वेंट्री ऑफ वैल्यूएशन आपका जीरो हो जाएगा, ठीक जी सर। 65 लाख का अमाउंट हम क्या करेंगे, प्रोविजन क्रिएट कर लेंगे, डेट रखेंगे, ठीक जी सर। आइए आंसर रेफर करते हैं। From the fact given in the question it is obvious that Sun Limited is manufacturer of the solar power panel. तो यहाँ पे उसने इन्वेंट्री को एक्सप्लेन किया है। यहाँ बता रहा है as the customer has postpone the delivery schedule due to liquidity crunch, the entire cost incurred for the solar power panel which were to be supplied has been shown in the inventory, ठीक है। और इन्वेंट्री में हम लोग क्या मान के चलेंगे कि जो आपका एनआरवी वो ज़्यादा है। देखिए in the absence of NRV of WIP and finish goods given in the question assuming that cost is lower, ठीक, मतलब एनआरवी हमने ज़्यादा मानी है। The company shall value its inventory as per AS2 for 140 lakh. Alternatively, if it is assumed that, ये most important line है इस क्वेश्चन की ना, there is no buyer for such fabricated solar power panel, then the NRV will be nil. In such a case, full value of finished goods and WIP be provided for in the books means charged into penal account. ठीक। As regard debtor balance, since the company has filed a petition for winding up against the customer in 1516, it is probable that amount is not recoverable from the party. Hence, the provision for doubtful debts for 65 lakhs shall be made in the books against the debtor amount. ठीक जी सर। चलिए इसी के साथ आज की क्लास समाप्त करते हैं। आज मैंने आप लोगों को 3 एएस कवर करा दिए हैं। ऐसे ही तसल्ली से हम लोग क्या करेंगे, पूरा बैच कवर करेंगे। आपने वीडियो को लाइक करना है, अपने सब दोस्तों के साथ शेयर करना है। बिल्कुल मैं हर चैप्टर और हर एएस को ऐसे आराम से तसल्ली से आपको कवर कराऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कराऊंगा और साथ में कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा। नोट्स आप डाउनलोड कर लेंगे हमारे Telegram Channel से, और जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि आप पहले नोट्स का प्रिंट आउट लेंगे, ठीक जी सर। अब आपने क्या करना है, इन तीनों चैप्टर के जितने क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पे दे रखे वो सारे के सारे क्वेश्चन सोल्व करने हैं, और जो जो क्वेश्चन आपने अपनी साइड से इंपॉर्टेंट नोट कर रखे उनको भी आप सोल्व करके देख लेंगे, वो क्वेश्चन भी आपके बिल्कुल आराम से हो जाएंगे। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, God bless you. और हाँ, इस बार एग्जाम को फोड़ के आएंगे।